What's up everyone, welcome back to the channel, तो guys मुझे पूरी उम्मीद है आपने 40 on 40 कैसे prepare करना है, कैसे score करना है, वो plan पूरा strategy देख लिया होगा, मैंने सभी वीडियो शेयर कर दिया है, फिर भी मैं आई बटन में डाल देता हूँ, अगर नहीं देखा तो पहले वो देख लो, अब हम शुरू करने जा है, cash flow statement के साथ, तो आज तुम्हें जो mainly काम करना है, वो basics prepare करने है, इतने मैं बैट के रात को तुमारे लिए सारे questions बना लूँगा, so that मैं कल आपको सारे important questions हुआ से लेके रात तक पूरे करा दू, cash flow statement के और आपको कोई problem ना है, तो cash flow के important questions सारे करा दूँगा, basics आप इस व problem ना है, तो आराम से cash flow देखो, इतने मैं तुमारे लिए सभी important content, सारा important questions निकालता हूँ, cash flow, NPO, sample, papers, वो सब काम तुमारे लिए शुरू हो चुका है, बस तुम लोग अच्छे से देखते जाओ, चो चालो, अभी whatever time complete करते है, cash flow in one go, all basics अभी right now, let's begin, अब बिटाजी, cash flow में नोट्स की बहुत importance होने वाली है, तो बहुत सारी चीज़े मैं आपको लिखवाऊंगा, आप please साथ साथ नोट करके चलना, और अपनी copy में एक शन्दार से नोट्स बना लेना, so that exam time पे revise करो, तो perfect तुम लोग का revision हो जाए, chapter का नाम है, हमारे पास cash flow statement, cash flow statement, statement आप सब जानते हो, statement एक basically जैसे balance sheet एक statement होता है, जो किसी भी चीज़ का हिसाब किताब दे रहा है, यहाँ पे क्या है, यह statement किस चीज़ का हिसाब किताब देगा, यह statement हिसाब किताब देगा, cash के flow का, cash के flow का सर्फ देखो, business में दो प्रकार की transactions होती है, या तो cash या credit अब उधार वाली transactions को अगर मैं side में रख दूँ तो बसती है cash वाली transactions तो business में कितना cash आ रहा है या कितना cash जा रहा है उसको भी तो एक statement में record करना चाहिए न तो उसको बोलते हैं हम लोग cash flow statement ठीक है flow का मतलब क्या है दो प्रकार के flows होते है cash के या पैसा आएगा यानि की inflow या पैसा जाएगा यानि की outflow तो basically we are having two types of flows inflows and outflows of cash sir cash का मतलब क्या सिर्फ cash है नहीं cash का मतलब है cash और cash equivalents यानि की एक तो purely cash हो गया और एक हो गया cash equivalents यानि की जो cash से समान चीजें है cash के समान कैसे sir जैसे की आपकी short term investments हो गई marketable securities हो गई तो आप लिख भी सकते हो cash and cash equivalents में क्या क्या आता है एक तो आपका cash ही आ गया एक आपका bank balance आ गया cash हो गया bank balance हो गया किसी भी प्रकार के checks हो गये drafts हो गये ठीक है इसके बाद अगर कोई current investments है ऐसा word दिया हो current investment या फिर आपको marketable security दिया हो marketable securities ये वो चीजे हैं जो बहुत जल्दी cash में convert हो जाती है मतलब एक तरीके से cash ही है ये ठीक है तो cash and cash equivalents में आपको पता होना चाहिए कि ये सब चीजे हम cover करते है cash, bank balance, checks, draft ये याज कर लेना important है पता होना चाहिए although की cash जैसी ही चीजे है ठीक है तो ये तो chapter का basic हो गया now what is the procedure cash flow बनता कैसे है देखो cash flow जो बनता है वो accounting standard 3 revised याद रखना accounting standard 3 revised में इसका procedure है और दो methods होते है cash flow को बनाने के sir कौन-कौन से एक होता है direct method और एक होता है indirect method एक direct method होगा एक indirect method होगा हमें कौन सा पढ़ना है indirect method direct method हमारे syllabus का part नहीं है तो इसको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको सिर्फ और सिर्फ कौन सा method पढ़ना होता है indirect method पढ़ना होता है बट वाइवा वगरा है ये है तो पता होना चाहिए कि दो methods है और हम indirect पढ़ना है चीक है अब यह जो accounting standard third है ये क्या बोलता है कि cash flow statement जब आप बनाओ तो statement तीन पार्ट में बनना चाहिए याद रखेंगे statement को तीन पार्ट में बाटेगा तीन पार्ट कौन कौन से होंगे सबसे पहला पार्ट होता है operating activities सबसे पहले पार्ट को क्या बोलेगा operating activity this is gonna be the first part फिर दूसरा पार्ट कौन सा बोलता है Investing Activities यह आपका दूसरा पार्ट होता है Operating, Investing तीसरा होता है Financing Activities यह आपका 3rd पार्ट होता है ठीक है अब तीनों ही पार्ट का अपना अलग-अलग relevance है, तीनों ही पार्ट में रिलेटिड होगा या फिर वो Loan से रिलेटिड होगा यानि इन दोनों में से कोई भी चीज, for example, issue of shares आपको दिख रहा है, या buyback of shares आपको दिख रहा है, या issue of debenture दिख रहा है debenture is a loan, तो इन दोनों से related कोई भी चीज होगी, तो वो कहां पे आएगी financing activity में आएगी, ये चीज पकड़ लो points पकड़ लो, छोटे-छोटे, एक दम से बन जाएगा format रटना नहीं पड़ेगा, ठीक है अच्छा, investing में क्या क्या आता है investing में एक तो या तो fixed assets से related कोई चीज होगी जैसे land खरी दी, building खरी दी machine खरी दी, fixed assets से related ठीक है, या फिर non-current investments long term के लिए कोई non-current investments है वो सब भी यहां cover हो जाएंगी तो यहां पे share capital और loan, यहां पे आपके fixed assets और non-current investments, ठीक है बाकी तीसरा कौन सा आता है, operating activity operating activity का मतलब operating activity का मतलब आपके normal business operations, जो भी बज जाते हैं, sir, normal business operations मतलब कि आपने जो भी business को चलाने के लिए आपका काम हो रहा है भाई, माल बेच रहे हो, sale of goods operating activity में आएगा, business को चलाने के लिए salary दे रहे हो, wages दे रहे हो, यह सब operating activity का पार्ट है, तो अगर यह चार चीज़े अटा दू, बाकी जितनी भी transactions होंगे, वह सब operating activity में आ जाती है, ठीक है, अच्छा, अब operating activity में, sir, normal business में, कौन से inflows होंगे, और कौन से outflows होंगे, यह भी बता दू, क्योंकि इससे छोटा question बन जाता है, कि कौन से inflows हो रहे हैं, और कौन से outflows हो रहे हैं, कि इसके अंदर, कौन से activity के अंदर, operating activity के अंदर, तो सबसे पहले, लिखते चलना, साथ साथ मेरे, ठीक है, सबसे पहले inflow की, अगर मैं बात करूँ, तो सबसे पहला होता है, कि हमने sale करी, sales, sir, sales कौन से होनी चाहिए, cash की sales, ठीक है ना, वही, cash flow में सिर्फ cash की बात कर रहा हूँ, credit की बात नहीं कर रहा, number 2, आपकी कोई royalty मिली आपको, कोई royalty receive हो रही है, या फिर कोई fees commission मिल रही है, कोई fees मिल रही है, कोई commission मिल रही है, साथ साथ लिखके चलना, या फिर हमें कोई debtor से पैसा मिला, cash received from debtors, इस प्रकार की चीज़ें हमारे पास inflows में आ जाती है, ठीक है, उसके बाद sir, outflows में क्या आता है, outflows में क्या है, आपने जो भी salary wages दी है, salary wages paid, ठीक है, income tax paid, यह important है, याद रखना, income tax भी एक normal operations का ही part है, वहीं काम कर रहा है, तो income हो रही है, तो income tax भी देना पड़ेगा, income tax paid आ गया इसके अंदर, उसके इलावा अगर आपने cash में कुछ भी खरीदा है, cash purchases, raw material खरीदा, कुछ और खरीदा, payment made, कोई और payment करिये, creditor को, या कुछ इस तरीके की चीज़े, वो सब आपकी operating business से related हो जाती है, ठीक है, ऐसे बहुत सारी चीज़े आ जाती है, ETC, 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 करते करते आ जाएंगी हमें, अब बात करते हैं हम investing activities की, investing की मैंने आपको बताई दिया, कि inflow और outflow, inflow और outflow, अगर हम inflow की बात करते हैं, तो investing में आप क्या कर सकते हो, आपने कोई भी asset बेचा, sale of asset, चाए वो building हो, चाए वो machinery हो, चाए वो plant हो, कुछ भी बेचा आपने पैसा आ जाएगा, outflow कब होगा, purchase of asset, कौन सा non-current है है, purchase of asset, similarly, sale of non-current investment, and purchase of non-current investment, ठीक है, आपने कहीं पैसा invest करा हुआ है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है, कहीं इन्वेस्ट करा हुआ है, वहाँ से, क्या आ रहा है आपको, interest received, या dividend received, यह important है, interest received, dividend received, यह important है, इसके ओपर सावदान इंडिया सवाल लिख लेना, ठीक है, अच्छा, यह आपके inflows हो जाते है, outflows में purchase of assets और purchase of non-current investments, इसी तरीके की चीज़ें आ जाती है, ठीक है, अब सर अगर, interest received और dividend received, हमारा inflow में आ गया, तो interest paid और dividend paid, हम लोग outflow में लिख देते हैं, नहीं, interest अगर आप दे रहे हो, तो वो आपकी investment से related कैसे हुआ, interest अगर आप दे रहे हो, तो आपने loan लिया है न, तो आप interest दे रहे हो, समझ रहे हो, loan लिया है, तो interest दूँगा, और loan की बाद तो यहां होती है, similarly, अगर मैं dividend pay कर रहा हूँ, यानि मैंने share issue करे हैं, तो मैं dividend pay कर रहा हूँ, तो वो share की बाद भी यहां होती है, तो याद रखेंगे, कि हमारे पास, यह सबसे important points है, इंट्रस्ट पेड, dividend पेड, यह दो फिर बोल रहा हूँ, आदान इंडिया, very important, interest और dividend, received investing activity का part होते हैं, और interest और dividend paid financing activity का part होते हैं, financing का क्यों होते हैं, योगि भाई interest तब दूँगा, अगर loan लिया हूँ, loan से related हो गया, financing में आएगा, interest मिलेगा गब अगर कुछ पैसा invest करावा है, कहीं रखावा है, FD में रखावा है, कहीं और लगाया भाई, तो received होगा तो इधर, paid होगा तो इधर, similarly dividend भी, ठीक हो गया, अच्छा, और इसके inflows कौन कौन से होंगे, देखो, inflow हो गया, आपने share issue करे, issue of share, share capital से related है न, share दिये, पैसा आया, similarly issue of debenture, issue of debenture हो गया, ठीक है, इसके बाद ऐसे ही, यह इसमें ले लो, mainly तो इसमें यही है, outflow में, redemption of debenture, redeem कर दिये, payment कर दिया debenture का पैसा जाएगा, या फिर buyback of shares, buyback बोल सकते हो, repayment भी बोल सकते हो, पैसा जाएगा, ETC, तो इस तरीके की चीज़ें, हमारे पास inflow और outflows में आजाती है, तो जो तीन हमारे basic, heads हैं, operating, investing और financing, उसका एक यह conclusion है, एक crux है, जो मैंने आपको समझाया, यह आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैं चल रहा हूँ, basics से लेके, ठीक है, अच्छा यह आपको basics पता चल गए, इसका screenshot लेना है, screenshot लो note down करना है, note down करो, अब चलते हैं आगे, आगे कहाँ चलें सर, अब लिखो, अपनी copies में heading डालो, format, of cash flow statement, आप लोग cash flow statement लिखना, कहीं CFS लिख दो, exam में भी लिखाओ गए, भी नमबर कर जाएंगे, सर, format कैसे बनता है, देखो, एक एक चीज मैं तो बड़े ध्यान से कराऊंगा, बट फिलहाल, एक basic format बना दो, क्योंकि किताब में बहुत बड़ा format बनावा है, उतने बड़े format का काम नहीं है, वैसे ही घबराना क्या, छोटी-छोटी सी चीजे हैं, सबसे पहले, A, पूरे नए page पे बनाना, ठीक है, heading डालना, cash flow, from, operating activities, मैंने आपको बताया, तीन पार्ट्स में डिवाइडिड होगा, सबसे पहले किसकी बात करनी है, operating activities, और यह आपका 50% of the page लेना चाहिए, मतलब अगर पूरा page है, copy का, तो 50% में operating activity बनना चाहिए, 50% के बाद बनाना, cash flow from, investing activities, इसके बाद बनाना, cash flow from investing activities, investing भी मैंने आपको बता दिया, दो चीज़े कौन कौन सी आती है, investing में या लिख रहा हूँ, exam में मतलिक क्या न, सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए बता रहा हूँ, fixed assets, और non current investments, ठीक है, फिर 25% जगा छोड़के, तीसरा final बनाना, cash flow from, financing activity, यह हमारा तीसरा आगया, cash flow from financing activity, financing में कौन कौन सी चीज़ा आती है, share capital किसी भी प्रकार का, और आपके loans, borrowings, ठीक है, यह आपके तीन heads हो गए, operating activity, investing activity, financing activity, शुरुवात कहां से होती है, शुरुवात होती है, format की net profit, net profit, before tax, net profit before tax, calculate कैसे होता है, वो मैं आपको अलग्से सिखाऊँगा, फिलाल आप लिख लो, net profit before tax, इसको यहाँ लिख देना, बाहर, ठीक है, फिर एक heading डलता है, adjustments for, non cash, and non operating items, हमारे पास बेटा जी, कुछ non cash items होती है, हमारे पास कुछ non operating items होती है, non cash सर्ज जैसे depreciation, हमारे P&L में तो impact डालता है, but है तो non cash, similarly non operating loss on sale of machinery, या profit on sale of machinery, वो हमारे operations से related नहीं है, इस प्रकार की चीजें, हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर adjust करते हैं, तो add क्या करने हैं आपने यहाँ पर, add करने हैं आपने, non cash, और non operating expenses and losses, ध्यान से लिख लेना इसको, यह add करने हैं, याद रखना, expenses, losses, add करने हैं, ठीक है, यह क्यों होता है, कैसे होता है, मैं सारी चीजें बताऊँगा, फिलाल format बना लो, less क्या करना है, non cash, non operating, incomes and gains, किसी भी प्रकार का non cash, non operating income या गेन है, तो वो यहाँ पे आपको less करना है, ठीक है, यह आपको पता होना चाहिए, तो सबसे पहले, NPBT आ गया, net profit before tax, फिर, आपको यह adjustment करना है, non cash, non operating में, इसमें expenses, losses, add करने हैं, income gain, minus करने हैं, उसके बाद आपके पास क्या निकल के आता है, यह आपके पास operating profit निकल आता है, operating profit, कौन सा profit आ जाता है, operating profit, before, working capital changes, किस से पहले, working capital से पहले, ठीक है, यह आपने add कर दिया यहाँ पे, यह आपने less कर दिया, तो यह आपके पास operating profit निकल आया, ठीक हो गया, अब working capital से पहले, working capital क्या होता है, working capital term 1 में बढ़ गा है, current assets minus current liabilities, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अब current assets और current liabilities का adjustment करते हैं, अब आपको यहाँ पर add क्या करना है, और less क्या करना है, इसमें आपको मैं छोटा सा trick बता रहा हूँ, बतला अभी करेंगे हम लोग आ current liabilities में याद रखना हिजाब किताब सीधा सीधा चलता है, सीधा सीधा क्या मतलब होगा कि अगर current liability बड़ी, तो plus कर देना, कम हुई तो minus कर देना, इसका मतलब add क्या करना है, add करना है, increase in current liability, liability बड़ी तो plus, कम हुई तो minus, decrease in current liability, ठीक है, और इसके बाद, और क्या add करना है, assets में उल्टा, assets कम हुआ तो add करो, decrease in current assets, increase in current assets, ठीक है, यह value यहाँ पे add वाली, यह दो value minus वाली, इसे minus करके यहाँ बहार ले आना, यह बहार आ गया विटा, उसके बाद आपको यहाँ पे सिर्फ क्या minus करना है, एक सेकेंड रुको, मैं इस पूरे पार्ट को थोड़ा सा नीचे ले हूँ, हमें चगा निच जाएगी, less क्या करना है अब हमें यहाँ से, यहाँ से हमें less करना है, income tax, मैंने आप उपर लिखा है न, income tax paid, income tax हम यहाँ से minus कर देंगे, तो आपके पास एक final value आ जाएगा, वो ही final value आप बाहर लिखतोगे, यह आपके पास आ गया cash flow from operating activity, यह operating का part आया, ठीक है, अभी मैं तुम लोग को अलग-अलग शिखाऊंगा, इसमें क्या, इसमें क्या, इसमें क्या, बाट एक basic format तो बता दू, ठीक है, फिर आता है cash flow from investing activity, यह जो value आई इसको क्या लिखते हैं हम, इसको लिखते है cash flow या फिर used in operating activity, सर, flow cup और used cup अगर positive value है तो flow negative value आया तो used, ठीक है, अच्छा जी, अब investing सिख लो, investing में तो बड़ा simple सा है यार, वह मैंने बताई दिया कि, क्या plus करना है, क्या minus करना है, अगर asset खरीदा तो पैसा गया, है ना, तो अगर लिखा हुआ, purchase of asset, या फिर non current investment, खरीदा तो पैसा गय इसको minus में लिखना, याद रखना, पैसे को देखना है, ठीक है, और अगर बेचा तो, sale of asset, या non current investment, तो पैसा आ गया, सही, इसके इलावा पैसा का बात है, इन्वेस्टरिंग करा आपने पैसा इन्वेस्ट करा हुआ है, तो usually interest या फिर dividend received, वो आ जाएगा, यहाँ पे आप as it is, बहुत simply यहाँ लिख सकते हो, यहाँ पे आ जाएगा cash flow, या फिर used in investing activity, depending on की positive आ रहा है या negative आ ठीक है, last होता है financing activity, sir, financing में क्या करना है, financing में भी वो ही, अगर share issue करे, यह लिखा है न, share or loan, issue of shares, या issue of debentures, तो पैसा आया, plus में लिखेंगे, अगर हमने इनका payment payment करा, यानि की redemption of debentures, या फिर repayment of loan, तो पैसा गया, यहाँ पे लिख भी देता हूँ, repayment of, या buyback of shares, पैसा गया, यह हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, फिर हम लोगोंने कोई interest या dividend दिया, interest या dividend paid, वो भी पैसा गया, तो फिर आपके पास, एक final value, बाहर आ जाती है, यह कौनसी value आई, cash flow या used in financing activity, ठीक है, यह आपके पास, तीसरा वाला value आ गया, third वाला, cash flow या फिर used in financing activity, अब देखो आपको तीनों ही activities की values मिल गई, यह operating की, यह investing की, यह financing की, यह operating की थी, फिर यह investing की आगई, फिर यह financing की आगई, यह तीनों values बाहर आ जाती है, इन तीनों को add करना है आपको, और यहाँ पर क्या लिखना है, a plus b plus c, add करके value यहाँ बाहर कर दो, तीनों को, तीनों को add करके value यहाँ बाहर, इसमें हम plus करते हैं, opening cash and cash equivalents, opening वाले plus कर दो, फिर जो value आता है, यह जो value बचता है, यह किसके बराबर आ जाता है, यह आता है, closing cash and cash equivalents के, आपको यह दोनों पता होते हैं पहले सही, opening भी और closing भी, तो अगर आपका यह closing से match कर जाता है, इक मीन्स आपको question बिलकुल ठीक है, आपने कोई गलती नहीं करी है, ठीक है, तो इस प्रकार से यह format होता है, format में कुछ भी मुश्किल नहीं है, trust me on this part, कि किताबों में बहुत बड़े-बड़े formats बने होते हैं, बट इतने बड़े-बड़े formats का काम नहीं है, although यही बहुत बड़ा हो गया, बट तुम्हें थोड़ा-थोड़ा basic चीज़े समझ में आई होगी, अभी मैं questions करा हूँगा, तो एक-एक point पे clarity दूँगा तुम लोगों को, फिलहाल, basics बनाने थे, basics में मैंने आपको format शुरू से पूरा बता दिया, जैसे share capital, loan, तुम्हें पता चल गया, कि भाई, loan लिया, पैसा आया, तो यहीं पे आएगा, शेर capital, share issue करें, पैसा आया, तो यहीं पे आएगा, इस प्रकार से, asset खरीदा, कोई fixed asset तो यहाँ आएगा, बेचा तो भी यहीं आएगा, inflow या outflow, operating में मैंने तुम्हें बता दिया, सबसे बहले net profit before tax, फिर उसके बाद non-cash, non-operating items, फिर working capital के बाद current assets, current liabilities adjust करनी है, इस प्रकार से पूरा format बनता है, तो cash flow statement, मैंने आपको बताया था, कि तीन heads में बनता है, ठीक है, सबसे पहला head हमारे पास होता है, cash flow from, operating activity, ठीक है, यह सबसे बड़ा head होता है, उसके बाद आता है, cash flow from investing activity, और इसके बाद सबसे last में आता है, cash flow from financing activity, ठीक है, आज हम basically इस part को सीखने वाले है, यह दोनों parts हम अगली classes में सीखेंगे, तो आपका format पूरा cover हो जाएगा, ठीक है, आज मेरे साथ-साथ heading डालो, चल्दी-चल्दी से हम बनाएंगे cash flow from operating activities, Cash flow from operating activities, अब जड़ा ध्यान से मेरी बात समझ ना, Cash flow from operating activities is basically कि हमें हमारे operations से कितना पैसा रिसीव हो रहा है, मतलब what is the influence, what is the outflow of cash from our operations, operations मतलब sale and purchase of goods and services, जो भी हमारे business operations का एक regular activity का part है, ठीक है, अब ये शुरुवात कहां से होती है, सबसे पहले आपको calculate करना आना चाहिए, net profit before tax, इसको हम यहां पे लिखते हैं, ये पता होना चाहिए, net profit before tax सबसे पहले आपको calculate करना आना चाहिए, ये net profit before tax कौन सा वाला होता है सर्थ, ये जो net profit होता है न, याद करो हमने एक P&L बनाया होता है class 11th में, बनाया होता है profit and loss account, जिसकी शुरुवात कहां से होती है, शुरुवात होती है यहां से, by gross profit, ठीक है, अब GP के बाद हम यहां पर क्या लिखते हैं सारे के सारे, operating expenses, operating expenses मतलब कि जो हमारे daily basis के business के खर्चे होते हैं, रोज-रोज के ख बहुत सारे ऐसे कर्चे हैं जो आपके regular business में हो रहे हैं, उसको हम क्या बोलते है, operating expenses, उसके बाद हम यहां पर क्या लेते है, operating incomes, तो हमारे पास जो profit निकल के आता है, उसको हम क्या बोलते है, operating profit, तो हम लोग क्या बोलते हैं उसको, operating profit, यह हम इसको close कर देते हैं, फिर हम इस operating profit को नीचे ले आते है operating profit brought down फिर हम यहाँ पर non operating expenses लिखते है non operating expenses non operating कौन से होते है loss on sale of excess assets या फिर कोई ऐसी चीज जो basically business से related नहीं है loss by theft, loss by fire इस तरीके की चीज़े ठीक है यह non operating expenses हो गए इधर non operating incomes non operating incomes वो इधर आ जाती है फिर आपके पास क्या निकल के आता है फिर आपके पास निकल के आता है net profit यह जो net profit है ना यह हम लोग को given होता है question में यह हम लोग को given होगा question में बट यह वाला net profit हम cash flow statement में नहीं ले जा सकते सर cash flow statement में क्यों नहीं ले जा सकते क्योंकि यहाँ पे debit में और credit में बहुत सारी ऐसी items हैं जिसमें cash का outflow भी नहीं हुआ है, cash का inflow भी नहीं हुआ है, जैसे की depreciation, non cash item है, लेकिन हम फिर भी यहाँ पे उसको charge करके दिखाते हैं, है ना, तो ऐसी कुछ items हैं, जो की ना cash का inflow दि यानि की net profit before tax, यह निकालना कैसे है, इसको निकालने के लिए यहाँ पे सीखो, एक note बनाओगे आप exam में भी, उसको क्या बोलते हो, calculation of net profit before tax, आप लोग प्लीज, full forms लिखता है, ठीक है, अब calculation of net profit before tax अगर करना हो, तो उसका एक procedure है, क्या है, याद रखो, सबसे पहले आपक यह का profit, आपको given होगा question में, minus previous year का profit, current year का profit, इसमें से minus कर दो previous year का profit, तो आपके बास एक net profit आगया, ठीक है, current year minus previous year, आपके बास यह net profit आगया, ओके, अभी क्या करना है, इसके अंदर कुछ चीजे add करनी है, sir, क्या-क्या add करना है, जैसे कि सबसे पहले, transfer to reserve, आप जो पैसा reserve में transfer कर चुके हो, भाई reserve में transfer कर दिया पैसा, तो profit कम हो गया या नहीं हो गया, सही profit पे जाने के लिए उसे जोड़ दे या नहीं जोड़ दे, transfer to reserve यहाँ पे plus कर दो, ठीक है, दूसरा, proposed dividend, जो आपने dividend proposed करावा था, कि हम shareholder को इतना पैसा देंगे ही देंगे, वो आपको question में given होगा, proposed dividend, तीसरी चीज़ क्या add करनी है, interim dividend, interim dividend भी profit में से distribute कर जाता है, साल के बीच में हुआवा profit, dividend basically profit यह है, पूरे profit पे आने के लिए जोड़ना है, देखो, reserve में पैसा डाला, profit में से निकाल के जोड़ दो, dividend जोड़ दो, उसके बाद, number 4, provision for tax, जो भी आपने provision for tax बनाया है, वो add कर दो इसके अंदर, क्योंकि वो भी profit में से निकाला होगा, और फिर हम इसमें से less करते हैं, refund of tax, refund of tax, यह less कर दो, तो आपके पास यहाँ पे जो value आती है, इसको आप NPBT बोलते हो, net profit before tax बोलते हो, तो net profit before tax कैसे निकालना है, याद रखो, जो profit given है, current year minus previous year, plus transfer to reserve, plus proposed dividend, plus interim dividend, plus provision for tax, minus refund of tax, यह निकालो, यह value आगई, आपके NPBT की, इसका screenshot ले लो, यह जो net profit before tax है, इसको आपने यहाँ पे लिख देना है, यहाँ पे, ठीक है, अब हमारा दूसरा काम शुरू हो जाता है, यह आपने एक काम कर लिया ना, यह सबसे पहले आना चाहिए, अब क्या करना है, हम हेडिंग डालेंगे, adjustments for non-cash and non-operating items, items, हम लोग, अब यहाँ पे इस profit में, बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं, जो non-cash, बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं, जो non-operating है, non-operating का मतलब, जो मेरे business में, रोज-रोज नहीं होती, तो उन्हें अब adjust करना है, उन्हें कैस से adjust करूँ मैं, जड़ा सोचो, यह सब adjust करने के बाद हमें कहां पहुचना है, यह भी सीख लो, हमें पहुचना है, operating profit पे, operating profit, हमें operating profit पे पहुच जाना है, before working capital changes, operating profit before working capital changes, ठीक है, अब मुझे operating profit चाहिए अपना, देखो, मैं अभी कहां पे हूँ, मैं यहां हूँ, net profit पे, मुझे कौन सा profit चाहिए, यह वाला चाहिए फिलाल, यह, operating, ठीक है, तो अगर मुझे यह given हो, net profit 1 lakh रुपीज, यह दिये हो 40,000, यह दिया हो 20,000, तो क्या मैं operating profit पे जा सकता हूँ, operating profit पे कैसे जाओगे, 140 minus 20, मेरा operating profit कितना आ गया, 120 मैं जा लिए दूँ, ठीक है न, यह दोनों plus करें, यह minus कर दिया, इसका मतलब, net profit में, क्या non operating चीज़े, add करनी पढ़ेंगी, खर्चे, जो non operating खर्चे हैं, वो add करने पढ़ेंगे, और non operating incomes minus करनी पढ़ेंगी, सीज़ा सीज़ा साइसाब है, मुझे यहां से यहां नहीं आना, net profit से operating profit पे जाना है, तो यह तो आपने क्रास 11 में ही पढ़ा होगा, कि operating profit पे कैसे जाया जाता है, net profit plus non operating expenses minus non operating incomes, तो आपको क्या करना होगा, आपको यहां पे, add करना है, क्या, non cash, यह सीज़ा सीज़ा लिख लो, non cash और non operating, तो यहां पे लिखा ही हुआ है, non cash, non operating, expenses or losses, add कर लो, non cash, non operating, non cash, non operating, जैसे की depreciation, non cash, non operating, कोई goodwill return off, कोई loss on sale of machinery, loss on sale of asset, यह सारे non operating items हैं, तो यह non operating items आप क्या कर देना, जिससे पैसा आपका outflow दिखाई दे रहा है, बट actual में नहीं होता, बस दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो आप उसको यहां से add back कर देना, ठीक है, अच्छा जी, less क्या करेंगे, ऐसी ही कोई non operating, non cash, incomes or gains हो अगर, अगर को incomes और gains हो, उसको minus कर देना, जैसे profit on sale of asset, ठीक है, similarly कोई आपको अगर non operating interest received, interest received हुआ तो वो यहां पे आप less कर देना, non operating है, वो रोज का नहीं है, ठीक है, तो याद रखना है, कि non cash, non operating वाले, जो खर्चे वागरा है, वो जोड़ दो, और जो incomes है, वो minus कर दो, बाकि अभी question करा हूँगा, तो तुम्हें समझ में आएगा, चिंता मत करना, ठीक है, तो यह basically plus करना है, यह minus कर देना है, तो हम यहाँ पर कहां पहुँच जाएंगे, हम पहुच जाएंगे, operating profit पर, कौन से profit पर आगए हम, operating profit पर पहुच के, operating profit में, अब हमें working capital adjust करना है, working capital का मतलब current assets minus current liabilities, यहाद है formula ratios में, working capital is CA minus CL, तो यहाँ पर मैं फिर से बोलूँगा, कि एक चीज समझ लो, बस, basic सी चीज़े, दो चीज़े होनी हैं यहाँ पर, add और less, add और less, क्या add होना है, क्या less होना है, working capital का मतलब हम दो चीज़ों भी बात कर रहे हैं, कौन सी दो चीज़ें सर्क, current assets और current liabilities, अब मैंने आपको बताया था, कि current liabilities में सीज़ा सीदा इसाब किताब चड़ना है, liability अगर बड़ी, तो plus कर देना, यानि add क्या करना है, increase in current liability, कम हुई, तो minus कर देना, यानि minus क्या करना है, decrease in current liability, assets में बस hold ता है, ठीक है, मतलब कि decrease in current assets, यह दोनों हमें plus करने हैं, और increase in current assets, अब हमें यह दोनों करने हैं, minus, इन्हें यहाँ अंदर ही minus करके, यहाँ पर आप value बाहर ले जा रहा हूँ, तो operating profit में यह value जोड़ दो, तो आपके पास एक net value आ जाएगी, जिसको हम क्या बोलते हैं, cash generated from operations, हमारे business से हमें यह cash generate हुए actual में, इतना पैसा मेरे पास आया है, अब इसमें से less, last में, बिल्कुल last में आपको क्या minus करना है, income tax, बिल्कुल last में आपका income tax paid जो है, वो minus कर दो, तो जो value आएगा, इसको आप यहाँ बाहर लिख दोगे, और इसी value को हम क्या बोलते हैं, cash flow from operating activities, ठीक है, तो अगर आपको operating activity सीखनी है, तो आपको पता होना चाहिए कि इसके तीन steps हैं, सर तीन steps कौन कौन से हैं, देखो, सबसे पहला step है, यह निकालना, net profit before tax, net profit before tax निकालना आना चाहिए, उसका मैंने आपको procedure बता दिया, दूसरा step, non cash, non operating items adjust करनी आने चाहिए, कि यह कैसे adjust होती है, इसमें मैंने आपको बता दिया, non cash, non operating expenses, losses जोडने है, non cash, non operating incomes gain, minus करने है, ठीक है, फिर आपको working capital adjust करना है, यानि current assets और current liabilities, यह आना चाहिए, बस यह तीन steps में आपका operating activity चलता है, यह सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, तो यह देखो, यह करो, अब मैं आपको इसके कुछ questions कराता हूँ, so that आपको इसमें एकदम से clarity आ जाए, इसका पूरे का screenshot ले लो, जाए एक ही जगा, यह NPBT भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, I think आ रहा होगा, इसका screenshot लो, अब चलते हैं questions की दरफ, तो देखिए जी, इस type का आपके पास operating activity से question आता है, क्या लिखा हुआ है, X limited made a profit of rupees 5 lakh after considering the following, कुछ adjustments दी हुई है, और यह लिखा है कि इसने profit बनाया है, इतना यह सब adjustment करने के बाद, यानि कि sir, यह कौन सा profit given है, यह हमें profit given है, यह वाला, यह net profit given है, इसने इतना profit कमाया है, ठीक है, लेकिन अभी मुझे तो net profit before tax चाहिए, और वो वाला चाहिए, जिसके अंदर से reserves ना निकले वे हो, अगर reserve हुए तो वो मुझे hide करने पड़ेंगे, क्या-क्या बताया था मैं है, क्या कोई provision for tax है, या क्या कोई refund of tax है, क्या भी यह 5 items given है, मुझे, अगर नहीं है, तो फिर मैं वो पूरे को net profit before tax ले लुँआ, देखो जरा, goodwill return off दियावा है, sir, यह goodwill return off क्या है, non-cash, non-operating item, depreciation भी एक non-cash, non-operating item, यह भी non-operating item, loss on sale of asset बताया है मैंने आपको, provision यह भी एक non-cash, देखो यह provision for doubtful debts है, provision for tax, क्योंकि profit में से tax minus होता है, तो profit पे adjust होता है, यह doubtful debts है, यह separate चलता है, gain on sale of land, यह भी एक non-operating item है, तो यह पाचो ही non-cash, non-operating items है, उसके बाद कुछ additional information है, जिसमें receivables, यानि current assets, prepaid expenses, हमने prepaid, advance में pay करें हैं, यह भी current assets, trade payable, current liability, expenses payable, current liability, तो current assets और current liabilities given है, इसका मतलब ना ही कोई transfer to reserve है, ना ही कोई proposed dividend, ना ही कोई interim dividend, कोई भी ऐसी item given नहीं है, तो क्या इसी को हम net profit before tax मालने मैं समारा, 5 lakh rupees, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे NPBT, जो हमारा net profit before tax है, इसको कितना लिख दूँगा, rupees 5 lakh, इसको मैं लिख दूँगा, rupees 5 lakh, ठीक है जी, पहला step खतम, पहला step होता है, NPBT ढूँगना, ठीक है, दूसरा step क्या होता है, अब non cash, non operating items को adjust करो, sir, non cash, non operating में क्या नियम है, नियम ये है, कि अगर कोई expenses, losses हैं तो जोड़ दो, कोई incomes और gains है तो माइनस कर दो, so that हम operating profit पे आ जाए, है ना, net profit से operating profit पे आना है, अब देखता हूँ मैं, क्या कोई expenses, losses दिखाई दे रहे हैं, देखो, goodwill return off, goodwill write off करी, इसको हम expenses, losses की तरह treat करते हैं, depreciation, इसमें कोई outflow नहीं हुआ है, non cash item है, P&L के debit में expenses, losses की तरह treat करते हैं, एक और loss on sale of assets, ये भी loss हो गया, provision बनाया, कोई outflow नहीं हुआ cash का, पैसा नहीं गया, फिर भी P&L के debit में लिखा हुआ है, तो हटाना चाहिए, वापिस जोड़ना चाहिए, नहीं जोड़ना चाहिए, तो चार चीजे, goodwill return off, depreciation, loss on sale of assets, और provision for doubtful debts, ये चारो ही आप यहाँ पे plus कर देंगे, यहाँ पे आप ये plus कर देंगे, क्या-क्या चीजे थी, depreciation, goodwill return off, loss on sale of assets, और provision for doubtful debts, चारो ही चीजों की value भर दो, debt कितना है जी, हमारे पास depreciation, goodwill return off, depreciation है 50, goodwill return off 5, 50 और 5 तो ये है, 50,000, 5,000, loss on sale of assets, और provision for doubtful debts, loss on sale of assets 20, provision 10, 20 और 10 ये है, 20,000 और 10,000, ये हो गया जी हमारा काम, इसके बाद क्या कोई ऐसी चीज है, कोई income या gain, जैसे की profit on sale of assets, yes, profit on sale of land भी है, ये non operating चीज़े होती है, business से related नहीं होती, ठीक है, अच्छा ये हो गया 7500 रुबीज का, 7500 रुबीज का ये हमें less करना है, सर अगर profit होगा फिर तो add होना चाहिए, देखो मैंने आपको बताया, हम उल्टा चल रहे हैं, मैंने सिखाया न आप लोगों को यहाँ पे, मुझे net profit given है, मुझे operating profit पर जाना है, तो expenses plus होंगे, incomes gains minus होंगे, ये दोनों plus होते हैं, ये minus होता, तो operating profit पर जाते हैं, ठीक है, या 585, 585, minus 75, 585, 580, 577, 500 आना चाहिए, 577, 500, फिर भी कर लेते हैं, योगि तुम लोग फिर comment भर दोगे, यारे सर यहाँ गलती, यारे सर यहाँ गलती, 5,00, plus 50,000, plus 5,000, plus 20,000, plus 10,000, minus 7,500, 577, 500 यहाँ गया, अब हमें के adjust करना है, दो steps हो गए, समझ गए न, step wise चलो, NPBT हो गया, non cash, non operating item हो गया, तीसरा step क्या होता है, operating profit में, अब working capital का adjust करना, current asset, current liability, liability बड़ी, सीधा सीधा, plus करो, कम होई, minus करो, current only, current liability की बात हो रही है, चलो पहले liability देख लो, यह पिछला साल है, साल का ध्यान रखन यह अभी वाला साल है, यानि यह previous year है, यह current year है, चलो चेक करो, सबसे पहले liability देख लेते हैं, trade payable पहले 40 था, अब 51 हो गया, तो कितने से बढ़ गया, 11,000 रुपे से बढ़ गया, liability में सीधा सीधा ही साब चलता है, बढ़ा तो plus कर देना, यह भी liability expenses payable, यह 34 था पहले, अब 20 हो गया, यह कम हो गया, सर कितने से कम हो गया, 34 से 20 यानि 14,000 रुपीस से कम हो गया, 14,000 से कम हो गया, तो हम भी minus करेंगे, ठीक है, तो plus करो 11,000, minus करो 14,000, 11,000 प्लस कर दो, 11,000 तो कर दो, plus, increase in current liability, और 14,000 कर दो, minus, 14,000 कर दो, minus, यह, decrease in current liability, ठीक है, अब यह assets पे चलते हैं, चलो हो जी, assets की बात करते हैं, let's talk about current assets, assets में चलता है, उल्टा इस आप किताब, ठीक है, चलो चेक करो current assets, 52 से 78, 62, 72, and 78, 26,000 रुपीस, 26,000 रुपीस से बढ़ गया, assets अगर बड़े हैं, तो हम minus कर देंगे, assets में उल्टा चलना है, बड़े हैं तो minus करेंगे, prepaid expenses, 2 से 3 यह भी बढ़ गया, 1000 रुपीस से यह भी बढ़ गया, तो हम यह भी कर देंगे, minus, 26 और 1, 27,000, 27,000 आपको minus करने है, increase in assets, यह आप कर दोगे, 27,000 minus, चलो जी, अब बताओ मुझे क्या value आ रही है, 11,000, यह दोनों minus के हैं, 27 और 14, 31, 31, 27, 37, 41, 41 minus 11, 30,000, 30,000 negative आना चाहिए, 27,000 plus 14, minus 11, yes, 30,000, अब हमें करना है यह basically, 577,500 में से, 577,500 minus 30,000, 547,500, 547,500 और income tax paid given नहीं है, तो यही मेरे पास, यहाँ dash लगा के, यही मेरे पास, 547,500 और यही amount बाहर, 547,500 इसको क्या बोलूँगा, cash flow from operating activity, इस तरीके से cash flow from operating activity निकाला जाता है, वो ही तीन step, simple, दुबारा से देख लो एक बर फटावट से, सबसे पहले net profit before tax निकालना आना चाहिए आपको, non-cash, non-operating items adjust करना सीखो, उसके बाद operating profit adjust करने के बाद, current assets और current liabilities इसके अंदर adjust कर दो, current assets, current liabilities adjust करी, तो फिर आपके पास यह final answer आजाता है, this is how it works, जल्दी से note down करो, screenshot लेना है, screenshot लो, 547,500 आपका final answer है, तो इस प्रकार से, तीन steps में आपके operating activity के questions होते हैं, अभी मैं कुछ और questions भी कर रहा हुआ, but before that मैं आपको एक बार investing financing के basics बता दूँ, बस फिर हम लोग, आगे बढ़ेंगे सिर्फ questions की तरफ, चलिए शुरू करते हैं हम investing activity के साथ, तो heading डालेंगे, या पूरा heading डालते हैं, cash flow from investing activity, आज हम investing activity को सीख रहे हैं, operating मैंने आपको सीखा दी, investing को हम सीख रहे हैं, यह वाला part सबसे important है, इसमें सबसे जादा number करते हैं, ठीक है, अब investing activity में आपके mainly दो चीज़े आती हैं, सर दो चीज़े कौन-कौन सी आती हैं, एक आपके fixed assets, और एक आपकी non current investments, ठीक है, तो fixed assets में basically क्या होता है, fixed assets में आपको बताएगी, अगर आपने fixed assets बेचा, for example, कोई machinery, कोई land, कुछ furniture आपने बेचा, तो पैसा आएगा, तो sale से क्या होता है, inflow होता है, अगर आपने खरीदा, asset खरीदा, तो उससे क्या होता है, outflow होता है, outflow मतलब, पैसा जा रहा है, तो fixed assets में sale purchase आ सकता है, इसके अंदर, sale of asset, purchase of asset, investments की बात करें, तो इसी तरीके से investment भी या आप खरीद सकते हो, या बेच सकते हो, आपने अगर खरीदी non current investments, तो पैसा गया, outflow, और अगर आपने sale करी, तो पैसा आया, inflow, इसके बाद क्या होता है सर, अगर आपने पैसा invest करावा है, बतलब आपने कहीं पैसा लगाया हुआ है, कहीं किसी share में या कहीं पे invest करावा है आपने पैसा, तो वहाँ से आपको दो चीज़ा receive भी होती है, एक तो interest received, और एक dividend received, एक interest received होगा, और एक dividend received होगा, तो आपके पास अगर देखा जाए तो ये 6 parts हैं, ठीक है, जो आपको कहा देखने को मिलेंगे, investing activity वो देखने में मिलेंगे, सबसे पहले fix assets की sale purchase of fix assets, बेचा तो पैसा आया, inflow, खरीदा तो पैसा गया, outflow, जहाँ पे भी outflow है, वो आप minus में दिखाते हो, ठीक है, non-grunt investment खरीदी तो पैसा गया, minus में आ जाएगा, बेचा तो पैसा आया, यहाँ पे भी पैसा आया, यहाँ पे भी पैसा आया, यहाँ पे भी पैसा आया, यह इन फ्लो, ठीक है जी, तो basically यह हमारे पास investing activity में चीज़े आती हैं, अब investing activity में जो सबसे important होता है, वो आता है, preparation of accounts, preparation of accounts, हमें कौन सा account बनाना है बिटा जी, इसके अंदर, हमें इसके अंदर जो account बनाना है, वो है asset का account, कौन सा account बनाना है, asset का account बनाना है, sir, asset का account कैसे बनता है, देखो, बहुत simple है, याद रखेंगे कि asset का क्या nature होता है, सबसे पहले तो आप asset का nature देखो, कि asset debit में increase होता है, और credit में decrease होता है, यह आपको पता होना चाहिए, वैसे तो मैंने 11 से भी है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं, वो मेरा clear वाला rule जानते है, capital liability expenses, assets revenue, तो basically, asset का nature debit में increase होना होता है, और credit में decrease होना होता है, ठीक है न, तो अब यहाँ पे क्या होता है, कि आपको asset का count बनाना है, तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे opening balance लिखते हो, कि आपका asset शुरू में कितना दिया हुआ है, to balance brought down, यहाँ पे आप लिखते हो by balance carried down, उसका closing balance, कि साल के last में आपको कितने का asset given है, ठीक है, यहाँ opening balance लिखना, यहाँ पे closing balance लिखना, अबी asset पुरे साल में use होगा, तो depreciate तो होगा, value तो कम होगी न, उसकी कोई भी asset लोगा है, यह camera यूज कर रहा हूँ, video shoot करने के लिए, इसकी value भी कम हो रही है, तो depreciate तो 100% होता है, कोई भी asset हो, कम होना तो इधर लिखना है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं depreciation, by depreciation, जो भी इसका current year का depreciation लगा है, ठीक है, उसके बाद अगर आपने कोई asset बेच दिया, तो पैसा मिलेगा, पैसा मिलेगा तो इधर आ जाता है by bank, यह आपके पास sale है, ठीक है, और अगर इसको बेचने पे loss हुआ, तो वो भी यहाँ पे हम लिखते हैं by statement of P&L, यह भी इधर आ जाता है, ठीक है जी, तो यह सब आपको given होता है, usually कि asset इतने का भी का, opening balance, closing balance, depreciation, तो हमारे पास यहाँ पे एक figure निकल के आती है, balance में, उसको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे अगर value निकल आए, तो यह निकला हमारे पास purchase, यह आपके पास purchase of asset निकला आता है, आपको usually यही निकालना होता है, purchase, यह आपको balance में निकलना है, यह निकलेगा कैसे, इन सब का total करो, उसमें से यह minus करतो, यह आजाएगा आपके पास balance में, purchase, तो यह आपको cash flow statement में पता होना चाहिए, बनाया है, depreciation में बनाया है, asset account, इधर opening balance, फिर depth लगता था, बिग जाता था, closing balance, वही तो बात है, खरीदते थे तो इधर लिख जाते थे, वही same account है, ओके, अब इसकी items कहां कहां पे जाती है, इस अकाउंट में से चीज़े कहां कहां पे जाएंगी, देखो, सबसे बहले इसका clarity से screenshot लेलना, फिर मैं तो मैं बता दूँगा करना क्या है, अब देखो, यह जो balances है, यह balances कहीं नहीं जाते, balance यहीं पे आते हैं, बस opening, closing बात खतम, उसके बाद चीज़े जाती है, देखो, जैसे depreciation, depreciation आपने operating activity में plus किया था सबसे उपर, कल वाली वीडियो में बताया था न, plus कर दो, non cash, non operating item, sale, पैसा आया, inflow, तो यह investing में ही plus हो जाता है, ठीक है, यह नहीं है, पैसा आया, तो plus हो जाएगा, ठीक है, loss on sale of asset, यह भी operating में add किया था है, नहीं किया था, तो यह भी operating में plus होता है, यह चीज़े हम कल पढ़ चुके ह loss on sale of asset और depreciation याद है, यह तो investing का part है, obviously आपने माल, asset जो है, वो बेचा है, तो पैसा आया positive में, खरीदा, तो यह भी कहाँ पे, यह भी investing का part है, investing में ही minus में, sir, minus में क्यों, minus में इसलिए, क्योंकि खरीदा तो पैसा गया न, है न, तो इस तरीके से यह आपका asset account बनता है, प if along with balances of asset, balances of accumulated depreciation is also given, अगर आपको, asset का balance, तो यहाँ उपर दिया ही हुआ था, asset के balance के साथ, accumulated depreciation का balance भी given हो, accumulated depreciation को कई बार, provision for depreciation के नाम से भी देता है, तो accumulated debt बोल दो, या फिर, provision for depreciation बोल दो, तो अगर आपको, accumulated debt या provision for debt का balance भी given हो, तो आपको क्या करना है इस case में, इस case में, आप यहाँ पर लिखना, two accounts are prepared, कितने accounts बनते हैं, दो account बनते हैं, number one, asset का account, वो जो हमने उपर बनाना है, और दूसरा, accumulated depreciation का account, तो इस बार कितने account बनेंगे, दो account बनेंगे, कौन-कौन सा, asset का account और accumulated debt का account, ठीक है, इसको note down कर लिया, अब देखो, कैसे बनेंगे सर, दो account, एक हम यहाँ पर, accumulated debt का account बना देंगे, और एक हम यहाँ पर, accumulated debt का account बना देंगे, यह हो गया, asset account, यह हो गया, accumulated depreciation का account, ठीक है, अब याद रखो, कि यह liability है, यह asset है, तो यहाँ पर हमारे पास इदर opening balance आता है, assets का opening balance, debit में आता है, liability का opening balance, credit में आता है, तो इसका opening balance इदर आएगा, buy balance brought down, closing इदर, two balance carried down, इसका closing इदर, two balance carried down, सबसे पहले तो हमने opening और closing balances लिख दिए, ठीक है, opening balance भी लिख दिए, और closing balance भी लिख दिए, अब क्या नया है, अगर provision for debt का balance या accumulated debt का balance दिया है, तो यह जो आपने current year का debt, आपने यहाँ पे लगाया था, current year का, current year का debt आपने यहाँ लगा दिया, अब current year का debt अगर आपने यहाँ लगा दिया, तो आपके पास फिर यहाँ से value निकल के आती है, accumulated debt की, इसको हम asset account में transfer करते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम, accumulated debt, यह accumulated debt क्या होता है, usually sir, जब machine आप sale कर रहे होते हो, तो उस machine का पूरी जिन्दगी का depreciation होता है, जो हम यहाँ पे निकालते हैं, यह आपके पास balance में निकल के आएगा, यह सबसे important है, अब आपको question ध्यान से पढ़ना है कि मुझे question में क्या given है, अगर जो machinery बिक रही है, उसका accumulated debt given हुआ, तो यहाँ लिख देंगे, फिर आप यह balance में निकाल लोगे, लेकिन अगर current year debt given हुआ, तो यह balance में निकलेगा, मतलब इन दोनों में से कुछ एक balance में निकलेगा, यह पता होना चाहिए आपको, ठीक है, तो opening, closing, यह current year debt यह balance में निकाल दो, अब यह जो balance में निकाला ना अपने, यह as it is उपर पहुचा दो, by accumulated depreciation के नाम से, अभी तक depreciation आ रहा था, अब debt नहीं आएगा asset account में, accumulated debt आएगा जो आपने निकाला है, बाकी सब सेम है, by bank, sale, और by statement of P&L, loss, यह loss है, ठीक है जी, इधर क्या आता है, to bank, purchase, यह balance में निकालते हो, usually, ठीक है, तो sir, balance में क्या-क्या निकलता है, फिर से वोई बात, balance में यह यह निकलेगा, purchase, यह यह निकलेगा, sale, इन दोनों में से, एक ही balance में निकलता है, ठीक है, यह नहीं है, sir, इसकी posting करवादो, note करते चलो, भी question करावो ना clarity आ जाएगी, फिर से posting अगर करनी हो, तो यह जो balance है, balance कहीं निकलता है, ठीक है जी, balance कहीं निकलता है, accumulated debt already दो जगा आ चुका है, एक value यह आ गई, एक value यह आ गई, यह भी कहीं निकलता है, depreciation आपको पता है, operating activity में, add हो जाता है, loss भी operating activity में, add हो जाता है, sale, investing activity में add हो जाता है, purchase, investing activity में ही, minus हो जाता है, तो देखो इस प्रकार से यह सारे चीजों की postings होती है, जब हमें asset का account बनाना हो, ठीक है, इस investing activity में major आपको यही चीज़ सीखनी है, कि asset account किस प्रकार से बनता है, सही हो गया न, यह से आपके बाद adjustment लिखा वा जाएगा, ऐसी तरीके से आपको question करने को बोलेगा, तो चलो फड़ा वट से आपको questions कराता हूँ, पहले इसका screenshot ले लो, और आपको as such कोई problem नहीं आने वाली, कौन सी activity में, investing activity में, ठीक है जी, आईए अप questions की तरफ चलते, तो शुरू करते हैं अप questions के साथ, सबसे पहला question जो हमने यहाँ पर लिखा है, वो क्या है, कि एक building का value given है, देखो ध्यान से देखो, सिर्फ building का value है, opening और closing, building के balances है, यानि एक asset के balances है, साथ में कोई भी accumulated debt के balances नहीं है, अगर accumulated debt के balances नहीं है, तो एक ये account बनता है, मेरे आपको सिखाया है, ये देखो, अगर सिर्फ normal balances हो, त तो ऐसा एक asset account बन जाता है, opening, closing, depreciation, sale, loss और purchase आ जाता है, लेकिन अगर accumulated debt के balances भी हो, तो फिर दो account बनते हैं, तो अभी फिलाल तो एक ही balances है, तो account भी कितना बनेंगे, एक ही बनेगा, ठीक है, चलो बना के दिखते हैं, ये हमें फिलाल data given है, okay है, चालो, यहाँ पर हम कुछ account बनाने की कोशिश करते हैं, solution, हम building account बना रहे हैं, we are preparing building account, okay है जी, शाली है जी, सबसे पहले तुम्हें पता होना चाहिए कि opening कितना और closing कितना भाई, शुरू में 6 लाक, last में 750, 6 लाक, मुझे बहुत सारे बच्चे फिर comment कर जाते हैं, sir आप हिंदी में मत बोला करो, क्यू हमारी मातर भाशा हिंदी, मैं दोनों में बोला करूँगा, ठीक है न, 6 लाक, 6 लाक, 750, 7 लाक, पचास अजार, 6 लाक and 750, ठीक हो गया जी, आपको बता चल गया कि शुरू में और लास्ट में ये बैलेंस हैं, सबसे पहले तो ये दिया था, अब ध्यान से देखना, एक building है, costing 1 लाक रुपीज, मेरे पास building 6 लाक की थी, इस में से कोई part जिसका cost 1 लाक रुपे है, यानि मेरे पास ये मैंने 1 लाक रुपे की ली थी, इस वाली building पे accumulated debt, accumulated debt का मतलब होता है, इसकी पूरी जिन्दगी का, यानि शुरू से लेके अभी तक का, इस 1 लाक पे कितना debt लग च जुगा है, तो इसकी आज की value कितनी है, इसकी आज की value है sir, 70,000, ज्यान से समझें न, 1 लाक की ली थी, accumulated debt का मतलब इस पे पूरी जिन्दगी का, अभी तक का debt कितना, 30,000, तो आज की value 70 है, आगे लिखाव है, it was sold for 60,000, कितने की बिग गई, 60,000 रुपे की बिग गई, अच् सबसे पहले क्या है, यहाँ पर आप सबसे पहले लिखो, by bank, जो sale है, कितने की बिगी, 60,000 रुपीज की, ठीक है, अब जो accumulated depreciation है, उसका कोई रोल नी है यहाँ पर, क्योंकि जब एक account बनता है, single account बनता है, तो बस हमें current year का depreciation लिखना होता है, देखो मैंने आपको यहाँ बता है, हमें सिर्फ कौंसर depreciation लिखना होता है, current year का, accumulated नहीं, पुरी जिन्दगी का नहीं, सिर्फ current year का depreciation लिखना होता है, तो अगर single account बनता है, तो उस scenario में अगर आपको accumulated debt दिया है न, तो वो बस profit या loss निकालने के लिए दिया है, और कुछ नहीं, ठीक है sir, profit या loss कैसा, देखो, 1 lakh rupees का value था, 30 का debt लगा, आज की debt पे 70,000 value हो गया, कितने की भी की 60 में, 70 वाली building, 60 में बेच दी, 10,000 का loss है या नहीं है, 70 वाली अगर 60 में बेच दो 10 का loss, अब उसको यहां लिखेंगे by statement of P&L, जो loss हुआ है, कितना loss हुआ, 10,000 rupees का loss हो गया, ठीक है जी, यहां तक यही काम था, अब current year का debt given है, depreciation for the year ended 31st March 16, इस साल का debt जो है, वो है 50,000, वो लिखेंगे, by depreciation, 50,000 rupees, 50,000 rupees का depreciation आगया, ठीक है, अब क्या करना है मुझे, अब बस purchase निकाल लो balance में, सब कुछ लिख दिया, 750 और 58 lakh, 870 आगया है तो, 870 दर का total है, 870 माइनस 6 lakh, 270 की मैंने मशी और खरी दिया, यानि कि, यह मेरे पास to bank, क्या value आई, purchase, यह हमारे पास purchase निकल के आगया, तो अगर हमें अब cash flow from investing activity बनाना हुआ, तो हम बनाएंगे यहाँ पर, यहाँ डाल देंगे cash flow from investing activity, अब मैंने आपको बताया है, balance तो कोई नहीं आते हैं, purchase, अगर आपने building खरी दिया है, तो investing में जाएगा, purchase of building, पैसा गया, 2,70,000 रुपीज, तो माइनस में लिख देना, ठीक है या नहीं है, अच्छा जी, उसके बाद sale, यहाँ पे आएगा, sale of building, पैसा आया, 60,000 रुपीज, positive में, loss जो है, वो यहाँ पे नहीं जाएगा, loss ओपरेटिंग में सब सूपर प्लस होगा, और depreciation भी ओपरेटिंग में सब सूपर प्लस होगा, तो इन दोनों का, investing activity से कोई लिख देन नहीं है, तो investing activity में यह है, फिलाल आपका answer, 270 minus का है, और 60 positive का है, तो 2,10,000 रुपीज आपका negative में आजाएगा, जब भी answer negative में आए तो उसको cash flow नहीं बोलते, cash used बोलते, cash used in investing activity, आप इस तरीके से 2,10,000 रुपीज नेगिटिव दिखा देंगे, इस तरीके से आपको question करना होता है, screenshot लेलो जल्दी सब फटावट से, note down करना है तो note down कर लो, screenshot लेना है तो screenshot लेलो, फटाफट, हो गया जी, अब चलते हैं एक अगले सवाल की तरफ, देखो जी, question की framing देख दिए हैं, दो balances दिए हैं, तो sir कितने account, दो account, ठीक है, चलो बनाओ, machine भी है और accumulated debt भी है, तो दो account बनेंगे, छोटा बना दू थोड़ा सा, इधर machine बना लेते हैं, यह तो हो गया हमारा machine account, और इधर हम बना देते हैं, accumulated debt यह हो गया, accumulated depreciation का count, ठीक है, अच्छा, अब यहाँ पर opening balance, balance brought down, by balance carried down, closing balance, accumulated debt का opening इधर, by balance brought down, to balance carried down, सबसे पहला काम यह balances लिखना होता है, ठीक है, क्योंकि balances cash flow में जाती ही नहीं है कहीं पर भी, आप account में लिखो, 5,6,000,000 तो machine का है, 5,6,000,000 यह तो machine का हो गया, accumulated debt का 164 और 180 ठीक है, 164,000,000 रूबी यह opening आ गया, और 180 आपका closing हो गया, यह काम हो गया, अब मैंने आपको बताया था कि, अब जो current year का depreciation है, वो यहाँ नहीं लगेगा, यहाँ लगेगा, इस account में लगेगा, ठीक है ना, अब adjustment पढ़ते हैं, During the year, एक machine costing 1,00,000,000 लो जी, एक machine जिसका cost कितना है, 1,00,000 रूपे की machine है, जिस पे accumulated debt 44 है, current year का debt given नहीं है, कौन से debt given है, accumulated, यानी 1,00,000 की machine थी, जिस पे आज तक 44 का debt लगा है, value कितना बचा, 44 का debt लग गया, तो 56 इसकी आज की value है, 56 इसकी आज की value है, ठीक है, लेकिन उससे भी पहले accumulated debt given है, तो यहाँ पे लिख दो ना, इधर लिख दो, to, machine के नाम से, जब भी accumulated debt given हो, तो उसको हमेशा यहाँ पे लिखते हैं, मैंने आपको जब सिखाया था, तो बताया था कि यह given होगा, यह debt given होगा, debt given होगा, तो यह balance में निकाल देना, यह given होगा, तो current year का debt balance में निकाल देना, अभी फिलाल हमें यह given है, इस question में, 44,000, तो आपका यहाँ पे by depreciation, जो यह current year का है, यह balance में आ जाएगा, यह balance में आ 164, 74, 84, 94, 204, 14, 224, 60,000, यह आपका balance में निकल के आगया, current year का depreciation, ठीक हो गया, अब देखो ज़रा, 56 इसकी value दी, 56 वाली 30 में बेच दी, sold for 30,000, 56 वाला part, अगर आप 30 में बेच रहे हो, तो loss कितना हो रहा है, 26 का loss हो रहा है या नहीं हो रहा है, अगर 56 वाली machine आप 30,000 में बेच रहे हो, तो 26 का loss है यार साफ साफ, है ना, तो इस scenario में अब क्या करना है, देखो, by bank, आपने 30,000 का बेच दिया यह, इस पे आज तक का जितना भी total debt है, accumulated depreciation, यह 44, इसको as it is इदर ले आओ, यहीं से निकल के इदर आता है, ठीक है, by statement of P&L, जो आपका loss हुआ, loss कितना हुआ जी, loss हुआ 26,000 रुपीस का, ठीक है, बस सब कुछ भर दिया हमने, very simple, आपको बस यह पता होना चाहिए, कि single account जब बनाते हैं, only asset का account, तो वह accumulated debt का कोई काम नहीं होता, वह current year का debt चाहिए, लेकिन अगर accumulated debt है, तो अगर यह debt given होगा, तो यह निकालो, यह given होगा, तो यह निकालो, और इसको as it is, यहाँ लेकर हो, अब purchase निकालो, to bank, अब देखना है मुझे purchase कितना है, यह balance में निकलेगी, 6 lakh और 1 lakh, 7 lakh, 7 lakh minus 5, 2 lakh रुपीस की आपकी purchase आदेगी, ठीक है यह नहीं है, यह आपको पता होना चाहिए, इस तरीके से यह account बनते हैं, इनका रोल यही है, अब अगर मुझे सार इसकी investing activity का cash flow बनाना है, तो कैसे बनेगा, बनाओ जी, cash flow from investing activity, आओ जी, सबसे पहले balance कहीं नहीं जाने, P&L, accumulated debt कहीं नहीं जाना, P&L, operating activity में जाएगा, कौन से activity जाएगा, operating में plus होगा, यह sale और यह purchase, यह दोनों आएंगे यहाँ पे, Sale of machine and purchase of machine, ठीक है, sale of machine जितने का भी का, 30,000 रुपे आपको मिल गए, Purchase of machine, 2,00,000 रुपे का अपने machine खरीदा है, यह negative में आ गया, तो यह operating में जाएगा, यह भी post कर दिया, यह भी post कर दिया, अब इसमें आ जो, accuracy debt कहीं post नहीं होना, क्योंकि यह इदर आ चुका है, balance कहीं post नहीं होगा, जो depreciation है, यह भी कहा जाएगा, operating में plus होगा, तो operating में दो चीज़े plus होगी और investing में यह दो चीज़े आएगी, ठीक है, हमें फिलार investing बनाना था, तो investing हमारा 1,70,000 rupees negative आ रहा है, negative का मतलब cash used in investing activity, ठीक हो गया, तो इस प्रकार से हम investing activity के questions करते हैं, मैं आपको अभी बहुत सारे questions कराऊंगा, comprehensive, जब बड़ा question कराऊंगा, but basics आपको clear हो गए होगे, hopefully आज के इस वीडियो में काफी important वीडियो, Let's start with financing activities, और याद रखना, आज का वीडियो बहुत important है, मतलब मैं आपको जो दो questions कराऊंगा, यह most most important questions है, और बच्चों को बहुत problem रहती है इस topic में, तो साथ साथ करते हैं, आज आओ जल्दी से, heading डालो सबसे पहले, financing activities, Guys, यह वीडियो जरूर सभी बच्चों को दिखाना, सभी को share करना, क्योंकि यह बहुत important वीडियो है, और इससे topic आपके boards में पक्का आएगा, तो इस पे marks मत कटवाना, प्लीज, I really want कि आप यह बहुत अच्छे से देखो topic, देखो financing activities में मैंने आपको बताया है कि दो प्रकार की चीज़े आती है, ठीक है, सबसे पहली चीज अपने mind में रखो कि share capital, share capital, अब share दो प्रकार के होते हैं आपके पास, चाहे वो equity हो, चाहे वो preference हो, ठीक है, तो equity या preference share, अगर issue करा गया, तो आपके पास पैसा आएगा, infl flow होगा, तो आप उसको plus में रखना, अगर उसका payment कर दिया गया, यानि buyback कर लिया गया, तो पैसा जाएगा, outflow, तो वो minus होगा, है ना, तो financing में हम बात करते हैं, share capital की, share capital में दो प्रकार के shares है, equity preference, ये पता होना चाहिए, उसके बाद issue हो सकते हैं, shares और buyback हो सकते हैं, आप चाहे वो bank overdraft हो, याद रखना, bank overdraft को, usually लोग भूल जाते हैं, तो this is very important, bank overdraft आपका loan consider करा जाएगा, चाहे आपका debenture हो, चाहे आपका bank loan हो, और इन से related interest, ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे shares से related dividend भी, भाई अगर share issue करे हैं, तो dividend भी तो देना पड़ेगा, ना, है ना, तो अब याद रखना कि यहाँ पे अगर आप loan लोगे, अगर आपने debenture issue करा, या bank loan लिया, तो पैसा आएगा, positive inflow, और अगर आपने payment कर दिया, यानि कि redemption कर दिया, तो पैसा जाएगा, minus outflow, यह हमारी financing में चीज़े आती हैं, तो I hope आपको operating बहुत अच्छे से clear हो तो minus ही होगा, outflow, dividend दो के तो पैसा जाएगा, minus ही होगा, ठीक हो गया बेटा जी, यह चीज़ clear है, इसका screenshot लो note down करो, I hope आप सारे note साथ साथ बना रहे हो, आपने operating, investing, financing, तीनों बहुत अच्छे से देख लिए, questions पे चले, आओ जी, let's move to questions, शुरुबात करते हैं एक बहुत important question के साथ, देखो जी, financing activity का question लिखा है, मैंने question की framing देखो, सबसे पहले 31st March 2017, 31st March 2018, ठीक है, हमें cash flow from financing activities बनाना है, अच्छा सर, सबसे पहले equity share capital, याने की equity shares, preference share capital, याने की preference share, सर ये 12% क्या होता है, ये 12% इस पर dividend दिया जाएगा, ठीक है, dividend कि दिया जाता है, usually हम लोग previous year पर dividend देते हैं, ठीक है, अभी आगे बताता हूं मैं तुम लोग को, debentures यानी loan, 14% इस पर interest है, ओके, अच्छा, अब एक काम करते हैं, हम adjustments को अभी बढ़ते हैं, but before that, एक basic activity तो बना ले, है ना, मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, यहाँ पर बना रहा हूँ है, cash flow from financing activity, ठीक है, यहाँ पर amount आ गया, अब देखो, mind लगाना बटाजी, हमारे पास share की capital पहले 6 lakh थी, अभी 8 lakh हो गई है, 6 lakh से 8 lakh मेरी capital हो गई है, it means मैंने share issue करे होंगे, obviously बात है तभी तो पैसा आया ना, अन्य share public को दियो होंगे, तभी तो पैसा बढ़ा, 6 से 8 कोई जादू तो है नी कि पैसा बढ़ जाएगा, पैसा अगर बढ़ा है, it means मैंने और shares issue करे हैं, तो यहाँ से मुझे समझ में आ र जी, preference share देखते है, preference shares पहले ते 2 lakh रुपीज के, अभी हो गए है 0, 0 हो गए सर मतलब capital कहा गया सारा, क्या आपने payback कर दिया उसको, यानि कि preference shares buyback हो गए या नहीं हो गए, yes, बढ़ता है तो share issue करा जाता है, कम हो जाता है तो यानि redeem हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग 2 2 lakh रुपीज तो आपने ये पहले लिखा ही हुआ है, अब मैं preference shares के लिए क्या word use कर सकता हूँ, redemption, redemption of preference shares इसको भी मैं अभी inner column में लिख रहा हूँ, कितना, 2 lakh रुपीज, ठीक है जी, अच्छा, debentures पहले मेरे पास 0 थे, loan नहीं था, अब हो गया 1 lakh रुपीज का बढ़ गया यानि और लिया होगा loan, है ना, obvious सी बात है, तो यहाँ पर क्या लिखता हूँ, issue of debentures, ये भी inner column में लिख रहा हूँ फिलाल 1 lakh रुपीज, क्योंकि मुझे अभी इस पर adjustments करनी है, ये basic चीज समझ में आती है, किस प्रकार से चीज़े हो रही है, okay, अब adjustments पढ़ते हैं, equity shares were issued at a premium of 15%, premium का क्या मतलब होता है, premium का मतलब होता है, कि हमारे पास shares पे, share का पैसा तो आया ही है, साथ साथ security premium reserve का पैसा भी आया है, जादा पे issue करे गए है, अब sir हमें यहाँ पे तो सिर्फ यह देखना है, कितना पैसा आया या कितना गया, तो पैसा तो जादा आया होगा तो 2 lakh rupees के share से 15% का premium, तो इसी 2 lakh पे 15% कितना बन जाएगा, 30,000 rupees, 30,000 rupees का premium भी आ जाएगा, यह चीज़ पॉइंट पकड़ना, 2 lakh rupees के share का पैसा आया, 30,000 rupees premium का पैसा आया, ठीक है, अब आगे चलो, preference shares were redeemed, अब preference shares का payment हुआ है, हम तो पहले ही समझ गए थे, at a premium of 5%, अरे, redemption जो हुआ है, वो भी 5% के premium पे हुआ है, ठीक है, यानि extra पैसा दिया गया है, तो 2 lakh rupees का 5% premium कितना हो जाता है, 10,000 rupees, यानि यह 10,000 और गए होंगे इस case में, चलो, हमने adjustment number 1 कर लिया, adjustment number 2 कर लिया, 3rd पर चलते हैं, debentures were issued, मुझे पता है, debentures issue करे गए है, हम समझ गए तो उपर देखके, at a discount of 1%, discount का मतलब पैसा कम आया, सस्ते में issue करे गए, 1% का discount, अच्छा जी, 1 lakh पे फिर 1% कितना हो जाएगा, 1 lakh पे 1000, यह minus करना पड़ेगा, minus क्यों करा सर, क्योंकि पैस कम मिला है, discount पर हुए है, ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद जो dividend दिया गया है, shares पर dividend दिया गया है, dividend paid on preference shares 24,000, हमें calculate करने की जूरत नहीं है, percentage हमारे किसी काम की नहीं है, यह इसने बता दिया, कि dividend 24,000 का दिया गया है, ठीक है जी, यहाँ पे लिख देंगे, dividend paid, यह तो ब पता चल गया होगा, interest paid on debentures, 14,000, debentures पर interest दिया गया है, 14,000, interest paid, 14,000, underwriting commission on equity shares, देखो बेटा जी, जो नए share issue करे गया है, वो underwriter के through issue करे गया है, underwriter कौन होता है, कई बार कुछ नई companies होती है, जिनने doubt होता है, कि पता नहीं हमारे share भिखेंगे या नहीं भिखेंगे, तो व underwriter ने commission ली है, 10,000 रुबे की, 10,000 की commission ली पैसा गया होगा, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसी में से minus कर देते हैं, कि 230 आए, minus 10,000 रुबे की, उसने commission काट ली अपनी, ठीक हो गया, यहाँ से minus कर दिया, याद रखना, underwriting commission, यहाँ से minus कर दो, अलग से भी लिख दो के तब भी outflow ही है, minus ही होना है, लेकिन दिखाना इसी तरीके से, proposed dividend on equity share for the year, very important, very important, साउधान इंडिया सावाल, चिंटू यहाँ पर बहुत confused होता है, और चिंटी भी, दोनों confused जाते हैं यहाँ पर, चिंटू भी confused है, चिंटी भी confused है, याद रखना, dividend propose करा जा रहा है, ठीक है, मतलब कि मैं company हूँ, मैं अपने shareholder को बोल रहा हूँ कि हम आपको इतना dividend देंगे, तो always remember, अगर 17 में propose किया गया है, तो वो 18 में पे करा जाएगा, 18 में propose करा गया है, तो 19 में पे किया जाएगा, मतलब वो financial year के हिसाब से पे किया जाता है, आज propose किया, तो next year दिया जाएगा, it means, अभी हम 17 से 18 का बना रहे हैं, books of accounts, तो जो 17 वाला होगा, वो ही तो दिया जाएगा, यह वाला तो अग ignore करना है, this is to be ignored, हमेशा dividend कौन सा वाला लेना है, previous year वाला, ठीक है, previous year वाला ही, NPBT में net profit before tax में add होता है, और previous year वाला ही, financing activity में सबसे नीचे minus होता है, ठीक है, तो यहाँ पे हम minus करेंगे, proposed dividend जो आपने pay करा, कितना? 90,000 रुबीज, 90,000 रुबीज का यह हो गया, उसके बाद 1,00-1,000, 99,000 आपके डिवेंचर से आ गए, 2 plus 10, redemption हुआ, यह 2,10 minus में आ गया, उसके बाद 2,30 minus 10, 2,20 plus में आ गया, share issue करे गए, तो total देखता हूँ मैं अब inflow हो रहा है, या outflow हो रहा है, 2,20,000 plus 99,000 minus 2,10,000 minus 24,000 minus 14,000 minus 90,000 यहाँ पर मेरा 19,000 रुपीज नेगिटिव आ रहा है, 19,000 रुपीज नेगिटिव आ गया, तो इसको क्या बोलते हैं हम, cash used in financing activities, अगर positive आता तो flow बोलता हूँ, ठीक है, negative आ जाए तो used, एक बहुत ही important question है यह, जो मैंने आपको कराया है, एक ही ज़गा कर देता हूँ, यह देखो जाए, screenshot लेना है, जल्दी सो लो, exam point of view से भी important और आना चाहिए, ठीक है, let's move to next question, एक और बहुत excellent question, आईए जी, यह question है जी, क्या question है सर, देखो फिर से, हमें 17 से 18, equity share capital 20 से 30, यानी फिर से share issue पर गए होगे, 10,000 रुपे, 10,000 नी, 10,000 लाग, 20,000 लाग से 30,000, 10,000 लाग रुपीज आए हैं, अच्छा जी, 12% डिवेंचर, 12% डिवेंचर, यानी दो लोन है, एक लोन ये है, एक लोन ये है, अलग अलग डेट्स पे लिए गए होंगे, पहले 3,000,000 का तो अब 0 हो गया, इसका मलब ये लोन तो पे हुआ है, चुकाया गया है, अच्छा, ये वाला पहले नहीं था, अब है, यानी ये लोन लिया गया है, पहले 0, 5,000,000 हो गया, तो लोन लिया न, तब ही तो पैसा दिख रहा है, अच्छा, overdraft, bank overdraft जानते हो न, cash flow from financing activities, cash flow from financing activities, ये हम सीखने वाले, ओके, अब देखो, सबसे बहले में share की बात करता हूँ, equity share capital मुझे दिख रहा है, 20,000,000 से 30,000,000 हो गया, तो 10,000,000 रुपीज मुझे आते वे दिख रहे हैं, है न, तो एक बार में बिना adjustments पड़े हैं, यहां rough में लिख देता हूँ, issue of shares, मैंने इसको यहीं पर लिख दिया, फिलार, 10,000,000 रुपीज, यहीं लिख दिया, बाहर पता नहीं आएगा भी या नहीं आएगा, मुझे नहीं बता, बाद में देखता हूँ, है न, अच्छा, debenture को देख के क्या लगता है, debenture पहले 3,000,000 का था, अब 0 हो गया, या redemption of 12% debenture, सर यह interest भी हो देना पढ़ेगा, अहां, देंगे, अभी देंगे, 3,000,000 रुपे के debentures मैंने redeem कर दिया, पैसा चला गया, अगले वाले debentures, पहले 0 थे, अब 5,000,000 रुपीज के हैं, पैसा आया है, ठीक है, तो यानी इसको क्या बोलते हैं, issue of debentures, issue of debentures, यह कौन से वाले हैं, 10% वाले, 5,000,000 रुपीज आ गए, overdraft मेरे पास 1,000,000 से 1,000,000 हो गया है, कम हो गया, यानी payment हुआ होगा, obvious, तो इसको बोलते हैं, decrease in overdraft, कम हो गया, 20,000 रुपीज, payment ही हुआ होगा, ओके, अच्छा, अब देखता हूँ मैं जरा adjustments क्या हैं, देखो जी, During the year, यानी इस साल, the company issued bonus, अरे बाबा, bonus shares, Sir, what is bonus shares, bonus shares क्या होते हैं, तो bonus shares basically क्या होते हैं, कि bonus shares वो shares होते हैं, जो company issue करती है, अपने existing shareholders को, but as in the form of bonus, यानी उनसे कोई पैसा चार्ज नहीं करती उसके लिए, वो company अपने reserves में से पैसा utilize करती है, और उनको shares दे देती है, ठीक है, अपने shareholders को appreciate करने के लिए company bonus shares देती है, तो अगर company ने bonus shares दिये हैं, वो किस ratio में दिये हैं, वो दिये हैं 2 ratio 1 में, यानी अगर मेरे पास 2 share अपने हैं, तो मुझे 1 share extra मिल गया, मेरे पास अगर 20 share अपने हैं, तो मुझे 10 share extra मिल गया, मेरे पास अगर 200 share अपने हैं, तो मुझे 100 share extra मिल गया, मेरे पास अगर 2000 share अपने हैं तो मुझे 1000 share extra मिल गाए मेरे पास अगर 20,000 share अपने हैं तो मुझे 10,000 share extra मिल गाए समझ रहे हो इस तरीके से bonus shares दिये जाते हैं और capitalizing reserve reserve को capitalize करके तो मेरे पास पहले कितने shares थे मेरे पास पहले 20,000,000 रुपे के shares थे तो देखो 20,000 तक पहुँच गे थे अगर 2,000,000 होते तो 1,000,000 मिल जाते अगर 20,000,000 होते तो 10,000,000 मिल जाते तो अगर 20,000,000 पहले से हैं 10,000,000 बोनस मिलेंगे तो basically total 30,000,000 रुपीज की share capital होनी चाहिए और 30 की ही यहाँ पर दिख रही है इसका मतलब यह जो 10,000,000 रुपे की capital बड़ी है उसका मुझे inflow नहीं हुआ cash नहीं आया वो तो company ने bonus shares दिये है समझ रहे हो logic bonus shares अगर issue कर जाते हैं तो उसका cash inflow नहीं होता company ने अगर bonus shares issue कर दिये it means मेरे पास यह जो 10,000,000 रुपे आए है यह reserves से utilize होके आए है मेरे पास किसी भी प्रकार का cash inflow नहीं है तो bonus shares यह वाले cash flow statement में नहीं दिखाए जाएंगे very important point ठीक है आजएए 12% debentures were redeemed on 1st July ओके यह जो debentures का payment है यह 1st July को कर दिया गया है सर शुरू में देखो मेरे पास साल कौन सा चल रहा है 1st April 17 से 31st March 18 April, May, June 1st July पे payment हो गया मेरे पास 3,000,000 रुपे का यहाँ पे loan था और मैंने यहाँ 1st July पे आके सारा चुका दिया जीरो हो गया 3 महीने तो रहा 3 months रहा या नहीं रहा तो 3,000,000 पे interest बनता है तो मैं basically interest कितना दूँगा 3,000,000 रुपीज पे कितना percent है? 12% और only for 3 months सर क्यों 3 months? क्योंकि यह सिर्फ June तक का यह loan है April, May, June 1st July पे तो चुका दिया तो 3 महीने का interest बनेगा कितना बनेगा? 3,000,000 पे 12% 12, 24, 36, 36, 36,000 पूरे साल का बनता है 36,000 का 1 by 4, 9,000 9,000 रुपीज का interest बनता है If I am not wrong 12 से 12 खतम, 00 से 00 खतम 3,000 into 39,000 ठीक है यह नहीं है? ओके हो गया? तो 9,000 रुपीज का तो यह interest हो गया जी अच्छा आगे लिखावा है जो नए डिवेंचर इशू करे गई है वो भी इशू करे गई है same date पे ही और 5% के discount पे ओके यह जो नए डिवेंचर है ना यह 5% के discount पे इशू करे गई है इसका मतलब यह जो पैसा मेरे पास आया है issue of debentures यह 5 लाग नहीं आएगा यह 5 लाग नहीं आएगा 5 लाग माइनस 5% 5 लाग का 5% कितना गईटेगा 5 लाग का 5% वोड़ बी 25,000 तो यहाँ पे मुझे जो पैसा मिलेगा पहली बात वो 4,75,000 रुपीज मिलेगा पहले तो आपको यह पता होना चाहिए 75,000 अच्छा आप इंटरस्ट इस पे कब इशू करे गई है यह सेम डेट पे इशू करे गई है जब यह पेमेंट हुआ इसी डेट पे इशू करे गई है यानि अगर यह यहाँ इशू करे गई तो यह बचे वे 9 महीने का भी आज लग जाएगा अगर 1st July पे कोई लोन लिया तो April में जून पे तो वो लोन नहीं था 1st July पे लिया तो July, August, September, October, November, December, Jan, Feb, March तो यहाँ से April में जून हटा दो July, August, September, October, November, December, Jan, Feb और March यह 9 मंस का इंटरस्ट देना है इस पे इंटरस्ट 5 लाइक पे दिया जाएगा यह याद रखना इंटरस्ट उसकी face value पे दिया जाता है वो कैसे issue करे गए है premium पे issue करे गए है या discount पे issue करे गए है फरक यहाँ बढ़ता इंटरस्ट face value पे कितना परसंट था इस पर इंटरस्ट 10परसंट 5 लाइक पे 10 परसंट और 9 मंस ठीक है 5,10,50,000 9 महीने का वैड जाता है हमारे पास 37,500 if I am not wrong calculate कर लेता हूं मैं फिर भी 5,00,000 पे 9 months 10% 37,500 बिल्कुल सही 37 plus 9 46,500 का total interest हो गया यह हमारा interest हो गया यह किन डिवेंचर्स पे है जिनका payment हो गया साल के शुरू में ही 3 महीने बाद दे दिया तो 3 महीने का ब्याज यह 3 महीने बाद इशू करे गए है लोन लिया है तो 9 महीने का ब्याज 46,500 का interest आ गया interest paid on debentures 46,500 का हमने यह interest दे दिया चलो जी अब सर प्रपोस डिवेंट दिया गया है तो कौन से साल पे दू मेरे पास तो दो प्रकार की share capital है एक पिछले साल वाली है एक इस साल वाली है हमेशा पिछले साल वाली पे प्रिवेस यहर पिछले question में ही बताया है मैंने आपको 20 लाग रुपीज पे 8% 20 लाग पे 1% 20 लाग पे 8% 1,60 लाग रुपे का आपने ये dividend दे दिया उसके बाद क्या है जी हमारे पास interest paid on bank overdraft 10,000 bank overdraft पे 10,000 का interest दिया है ठीक है interest paid on overdraft 10,000 रुपीज बस अब देख लो value कितना आ रहा है आपका value देखना चाहता हूं में कितना आएगा 4,75,000 minus 3,00,000 minus 20,000 minus 46,500 minus 160 minus 10,000 मेरे बाद answer आ रहा है negative का 61,500 negative का इसको क्या बोलते हूं cash used in financing activity cash used in financing activity 61,500 ये आ जाता है हमारे पास समझे तो बहुत दी excellent question ये भी था बहुत जबरदस तरीके से ये question होता है screenshot लो जल्दी से पूरे question का और मैंने आपको बहुत बढ़िया बढ़िया questions कराए है financing activities के तो financing activities के basics मुझे पुरी उमीद आपको clear हुए होंगे अब operating भी पूरा, investing भी पूरा, financing भी पूरा तो बस तुमें बढ़े questions प्रैक्टिस करने है cash flow का question शुरू करते है सबसे पहले आप format बना लीजिए format में क्या करना है आपको बहुत basic सा format है देखो जो तुम लोग को याद रखनी है चीज़े सबसे पहले cash flow statement heading डाल दे न फिर उसके बाद cash flow from operating activity, cash flow from investing activity, cash flow from financing activity ये काम कर दे न आपको याद होना चाहिए कि investing में क्या क्या चीज़े आती है जली से बताओ मैंने आपको बताया है investing में fixed assets और non current investments बताया है न और financing में क्या क्या आता है financing में आता है share capital और loans ये याद रखना exam में लिखे मता आजाना याद रखना बस ठीक है उसके बाद जो cash flow की शुरुवात होती है वो होती है net profit before tax net profit before tax यहाँ लिख देंगे उसके बाद adjustments for non cash and non operating items यहाँ पे हम non cash non operating items suggest करेंगे अब question पढ़ते है ठीक है आजाओ आजाईए जी हम लोग question के साथ शुरुवात करते है question कुछ इस प्रकार का है prepare cash flow statement on the basis of the information given 2021-2022 ठीक है जी यानि यह previous year है यह current year है अब चीजे जैसे जैसे बताऊंगा पकड़ने की कोशिश करना माइन में set करना ओके देखो balance sheet दीवी है क्या-क्या given है मेरे पास equity and liability सबसे पहले जिसमें की shareholders funds ओके सर shareholder fund में share capital अब सोचो दिमाग लगाओ क्या share capital किसी head में मैंने आपको सिखाया है operating में, investing में, financing में सिखाया है क्या मैंने आपको financing में सिखाया है कि share capital से related चीज़े financing में आती है share capital पहले थी 60,000 रुपीज की पिछले साल मेरे पास shares का जो पैसा था वो 60,000 था इस साल 70,000 हो गया सर ये बढ़ कैसे गया 60-70 कैसे हो गया आपने नए share issue करे होंगे ना इसका मतलब बहुत बढ़िया कितने के नए share issue करे होंगे 60-70,000 के लिखो वट आपर जल्दी से हम लोग चलेंगे financing activities में और वहाँ पे क्या लिखेंगे issue of shares बस और कुछ नहीं करना चेक करते जाओ और लिखते जाओ 10,000 रुपीज पैसा आगया प्लस में लिखा है मैंने अब आगे चलते हैं चलो next क्या है next है मेरे पास reserves and surplus reserves and surplus का एक note number 1 है note डलावा है तो यानि नीचे note होगा reserves and surplus का ये रहा note number 1 देखो note में क्या-क्या दिया है एक तो general reserve दिया है और एक surplus दिया वा है यानि profit का balance दिया वा है तो याद रखो इसको मैं यहीं बना देता हूँ आपके लिए यह आपको याद रखना है कि अगर आपको ये लिखना हो कभी भी आपको reserves and surplus given हो तो हमेशा reserves and surplus से क्या बनता है net profit before tax हमेशा क्या बनता है net profit before tax net profit before tax ठीक है net profit before tax के लिए आपको क्या करना पड़ेगा current year का profit minus previous year का profit यानि की current year minus previous year 14,000 minus minus का 12,000 minus का है तो फिर minus minus plus हो जाएगा 14 plus 12 26,000 तो यह हो गया current year minus previous year फिर आपको क्या करना होता है फिर आपको करना होता है इसको reserve का ध्यान दखते हुए reserve पहले कितना था? reserve था 20,000 अब हो गया 30,000 reserve क्यों बढ़ गया? reserve में पैसा डाला होगा तबी तो बढ़ा है तो इसका मतलब profit और होगा मेरे पास सिर्फ यह profit नहीं है कुछ पैसा मैंने reserve में भी डाल दिया वो भी जोड़ो इसके अंदर यहाँ पे plus करते हैं transfer to reserve transfer to reserve कितना पैसा reserve में चला गया होगा? 20 से 30 हुआ तो 10,000 का चला गया होगा तो total अभी तक मेरे पास जो NPBT आ रहा है यानि net profit before tax आ रहा है अब मैं इसे हटाऊँगा तो mid जाएगा इसलिए मैं इसका एक image ले लेता हूँ so that मैं अगले page पे इसको लिख पाऊँ जब भी मैं उसे खोलूँगा ठीक है आप लोग इसको note down कर लो NPBT current year minus previous year सही है ऐसे ही करना है current year minus previous year minus में ता तो minus minus plus होगया reserve में 20-30-10,000 rupees transfer हो गया यह NPBT for now आ गया जी इतना काम हो गया चलिए जी यह हमने पहला वाला काम भी कर लिया ओके adjustments कौन कौन सी है depreciation है और debenture है चलो इसको भी आगे देखते है अब देखो आपने क्या क्या कर लिया अगर आपने liability side से balance sheet से शुरू करा है काम तो यह आप काम कर चुके हो यह reserves and surplus का काम कर चुके हो यानि reserves and surplus से हमेशा याद रखना NPBT निकलता है net profit before tax अब चलते हैं non current liability पे यह है long term borrowings long term borrowings यानि कि मैंने borrow करा है क्या loan long term borrowings यानि loan loan कहाँ पे जाता है सोचो share capital loan financing में जाता है चलो देखते है पिछले साल 50 इस साल भी 50 अरे ना पैसा आया ना पैसा गया तो cash flow में यह आये गई नहीं ना पैसा आया ना पैसा गया just ignore current liability current liability का पे adjust होती है current liability adjust होती है operating में याद आया अपरेटिंग में adjust होती थी या नहीं होती थी current liability adjust होगी operating में trade payable में note number 2 लिखावा है चलो note number 2 पे जाके देखते है क्या given है एक तो creditor है और एक bill payable है अच्छा आप liability में मैंने आपको क्या सिखाया था मैंने आपको liabilities में सिखाया था बढ़ जाए तो हम भी plus कर देंगे कम हो जाए तो हम भी minus कर देंगे हैना trade payable ये दो liabilities given है ये 6500 से 23500 हो गया यानि बढ़ गया बढ़ गया तो हम भी क्या करेंगे plus करेंगे कितना बढ़ा है जी 23500 minus 6500 17000 रुपीज तो ये plus करना पड़ेगा मुझे ओके बिल पेबल 25 से 1500 ये कम हो गया ये कम हो गया तो हमें minus करना पड़ेगा 25 से 15 हो गया तो 1000 रुपी ये minus करने पड़ेंगे ये मेरा operating में adjust होगा ठीक है या नहीं है चलो अब इसको लिख दू मैं फटा फट से कहां कहां पे लिखने है जी चलो जी ये मुझे पता चल गया अब देखो इसको कैसे लिखना है सबसे पहले मैं यहाँ पे NPPT वाला note लिख देता हूँ so that miss out ना हो net profit before text में हमने किया current year minus previous year कितना कितना balance current year minus previous year 14,000 minus minus का 12,000 यानि plus 26,000 plus transfer to reserve 10,000 तो ये total हो गया 36,000 reserve जन सब्स में तो ये किया था ठीक है non grand liability में ऐसा कुछ था नहीं current liabilities के adjustment आप कहां पे करते हो यहां पे करते हो operating में मैंने आपको बताया था यहां पे जब operating profit आ जाता है operating profit के बाद यहां पे add करना है और less करना है add क्या करना था मुझे add करना था मुझे increase in creditors creditors बढ़ा था increase in creditors कितना बढ़ा था 17,000 ये plus करना था और कम क्या हुआ था decrease in bill payable bill payable 1,000 रुपे से कम हुए थे तो ये हमने minus करते है देखो यहां तक सारी चीज़े बहुत अच्छी चल रही है आप almost liability side खतम करने वाले हो सब कुछ आपने पूरा का पूरा adjust कर दिया है आज आजाओ जी अब देखो हम क्या क्या कर चुके है balance sheet में share capital कर दिया reserves and surplus कर दिया long term boring से कुछ आया नहीं था trade payable भी हम adjust कर चुके है तो हमारा काम liability का खतम तुमने liability side खतम भी कर दी सर खतम भी हो गई येस और क्या करना है cash flow में यही तो देखना है अब assets पर चलते है चलो जी assets पर चले तो assets में है मेरे पास non current assets fixed assets tangible assets tangible assets का मेरे पास balance है 84 or 98 asset का balance है asset में मैंने आपको account बनाने सिखाए थे asset में हमेशा account बनता है ठीक है adjustment क्या दिया है adjustment दिया है depreciation जो है वो 8,000 रुपीज का है depreciation during the year कितना है 8,000 okay depreciation 8,000 है अब एक बात याद रखना ये एक adjustment है जितनी भी adjustments आप cash flow में पढ़ेंगे वो सभी adjustments दो-दो place पे जाएंगी यानि हर adjustment का dual impact होता है या आपने class 11 में भी पढ़ा financial statements में या आप लोगोंने class 12 NPO में partnership में सब पढ़ते आ रहे हो जितनी भी adjustment है दो-दो जगा पे जाती है है ना यहाँ भी same treatment है अब जैसे depreciation है चलो depreciation कितना दिया वा है 8,000 और asset का opening closing कितना है 84,98 84,98 चलो asset का account बनाते है working note number 2 working note number 1 ही हो गया working note number 2 हम बनाएंगे asset का account asset का account बनाना मैंने आपको सिखाया था straight forward opening closing लिखना है ठीक है चलिए सबसे पहले to balance brought down by balance carried down opening closing कितना था depreciation तो 8,000 था opening है 84,98 84,000 शुरू में है 98,000 closing में है और by depreciation जो given है वो 8,000 का given है एक बार मैं फिर भी confirm कर लूँ opening 84, closing 98 और जो depreciation provided है वो 8,000 है ठीक है जी यही सब सीखा था हम लोगों ने अब क्या करें सर यह पूरा का पूरा काम तो कर दिया हमने अब आपको simply क्या करना है आपको दिखना है कि balance कि इदर आ रहा है जैको इदर 84, इदर 98 प्लस 8 1,6,000 और इदर 84 तो balance यहाँ पर आ जाएगा to bank और balance अगर इदर आता है तो उसको क्या बोलते है purchase ठीक है तो 98 प्लस 8 1,6,000 माइनस 84 22,000 रुबीज आपके पास purchase बचेगा 22,000 रुबीज का आपके बास क्या बचता है purchase बच जाता है ठीक है जी अब most important part is क्या है इसको post करना इसको post कैसे करेंगे देखो balance कहीं नहीं जाते यह balance आप just ignore करोगे कहीं पे भी आप यह balances post नहीं करोगे ठीक है उसके बाद यह जो depreciation है यह adjustment था एक तो यहाँ पे आगया count में दूसरी जगा मैंने आपको सिखाया था operating में सबसे उपर plus होता है क्योंकि वो non cash वाली item है तो depreciation आप सबसे उपर यहाँ पे plus कर देंगे add depreciation पूरा ही लिख लो कितना है जी 8,000 रुपीज 8,000 रुपे का depreciation प्लस कर दिया आपने यहाँ पे क्योंकि यह non cash non operating item है अब बचा परचेज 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 कहां लिखना है एसेट कहां पर आता है यहाँ पर इन्वेस्टिंग में तो परचेज ओव एसेट 22,000 रुपीज परचेज करा तो पैसा गया cash flow statement बना रहे हो परचेज किया तो पैसा गया समझ मैं आ रहा है यहाँ तक अच्छे से इसी तरीके से करना है देखो अभी तक जितनी चीज़े आई थी वो सब combine होगी है operating में भी मैंने आपको चीज़े सिखवाई थी investing में भी और financing में भी चालो अब आगे चलते हैं उसके बाद क्या given है सर हमें उसके बाद हमें given है non current investments non current investments शुरू में कितने की थी 6,000 की अब कितने की होगी है 16,000 की सर ये क्या करना अब देखो अगर आप चाहो तो आप non current investments का भी account बना सकते हो वैसे orally भी पता चल रहा है लेकिन फिर भी अगर तुम्हें account बनाना हो तो देखो मैं तुम्हें थोड़ी सी help करता हो suppose opening में balance brought down opening में है 6,000 और closing में कितना है 16,000 opening में 6 closing में 16 यह लिख दिया और कुछ given नहीं है कुछ भी given नहीं है तो balance यहाँ पर निकल के आएगा और जब भी balance debit में आता है तो उसको क्या बोलते हो purchase कितना 10,000 रुपे 10,000 रुबी का purchase निकल आया और वो आप common sense से भी देख पा रहे थे कि शुरू में non current investments 6,000 की थी last में 16 की होगो एकदम से थोड़ी न बढ़ जाएंगी इतनी तो यह purchase है आपने 10,000 की और buy करी ठीक है तो balance तो कहीं नहीं जाता बस 10,000 रुपे की जो purchase है यह कहा जाएगी हमारी कौन सी activity में investing activity में चलो जी purchase of non current investments कितने रुपीज की 10,000 रुपीज की हमने non current investment खरीद ली पैसा चला गया बहुत simple चल रहा है अभी तक समझ में आ रहा है न सारा चलो ध्यान से करना question की practice ऐसे ही करनी है अच्छा जी ये भी कर दिया ये भी कर दिया ये भी कर दिया अब चलते है current asset पे सबसे उपर current asset, current liability याद है लेकिन यहाँ पे मेरे पास current investments और cash और bank balance ये दो चीज़े दिये current investments हो या cash और bank balance हो ये हमारे दोनो cash and cash equivalents का part होते हैं बिल्कुल first part में मैंने आपको cash and cash equivalents लिखवाये थे क्या-क्या होते है cash, bank balance, current investments, marketable securities ये याद रखना, चार चीज़े याद रखना cash, bank balance, drafts, checks और marketable securities और current investments तो ये याद रखेंगे कि ये हमारे basically क्या है cash and cash equivalents है ओके, अच्छा basic इसको अलग लगता हो मैं अभी inventory बजगया current asset बस, inventory आपका current asset बजगया अब asset में चलता है उल्टा हिसाब किताब बड़ा, तो minus कम हुआ, तो plus ठीक है, अब देखों ये 12 से 49 हो गया 12 से कितना हो गया 49, तो 37 से बढ़ गया ये बढ़ गया है जो inventory है ये बढ़ गया है 37 से बढ़ गया तो हम क्या करेंगे, minus बढ़ गया तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे सबसे उपर, ठीक है, और ये दोनों cash and cash equivalents का पाट है, इसका अभी कुछ नहीं करना, मैं इसका photo ले लूँ, so that मैं आगे लिख पाऊं, cash and cash equivalents, और ये, current investments और cash are bank balances, current investments और cash और bank balances के अगर हम बात करें, तो सबसे पहले तो मैं ऊपर कर एक काम कर लेता हूँ, यहाँ पे, जो हमारा inventory है, inventory में क्या हुआ था, inventory बढ़ गया था, बढ़ गया था तो हम less करेंगे, increase in inventory, inventory कितने से बढ़ा है, 37,000 रुपीज से, यह याद रखना बेटा जी, liability में सीधा सीधा ही साब किताब, assets में उल्टा ही साब किताब, अच्छा जी, अब cash and cash equivalent का note number 3 बना लो, note number 2 बना चुका हूँ, मैं note number 3, working note number 3, cash and cash equivalents, cash and cash equivalents, current year, previous year, इसमें मेरे पास current investment है, और cash and bank का balance है, cash and bank balance, कितने कितने थे, पाँच हजार, आठ हजार का तो, cash and bank balance था, और 20,000 और 18,000 रुपे के current investments से, याद रखना है, cash and cash equivalents को एक साथ लिख लेना है, आपने आइड करके, ठीक है, तो मुझे बताओ, cash and cash equivalents, पिछले साल कितने के थे, 20 plus 5, 25, और इस साल 18 और 8, 26, इनका भी कुछ नहीं करना, बस लिख के रखो, पिछले साल 25, इस साल 26, बागी सब कर दिया हमने, ठीक है, देखो मैंने बस plus करे, 20 plus 5, 25 पिछले साल के, और 18 plus 8, 26 इस साल के, ये सब हो गया, balance sheet खतम हो गया, बहुत बढ़िया, अब notes चेक कर लो, ये NPBT में यूज हो गया, ये current liability में यूज हो गया था, done, additional information, depreciation हो चुका है, अब क्या बचा, एक छोटा सा लिखावा है, interest on debenture 5000, आपने debenture पे interest दिया है 5000, अब सोचो, वो interest किस पे दिया है, debenture पे, कितना, 5000 रुपीज, loan पे interest हो गया, loan वाली कोई भी चीज का जाएगी, financing में, तो 5000 रुपे का interest दिया, 5000 रुपीज का interest दिया, यहाँ पे लिखेंगे, interest paid on debenture 5000, payment हुआ तो पैसा गया, इसको minus कर देंगे, ठीक है जी, अब आपको एक बात याद रखनी है, this is, एक कौन सा item है, यह पहले बात तो adjustment है, adjustment है तो दो जगा जाएगा, जितनी भी adjustments है ना, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, जितनी भी adjustments है, वो अगर यहाँ minus हुई है, तो उपर plus होगी, यहाँ plus हुई है, तो उपर minus होगी, यह तो एक trick है, तो कि दुम्हारी गलती ना हो, दूसरी चीज़ मैं तुम्हें यह बता रहा हूँ, कि यह एक non-cash non-operating item है, non-operating item है, रोज-रोज तो नहीं होती, मैंने first class में सिखाया था, जितनी भी non-operating expenses है, वाप इस से जोड़ो, add करो, है न, और यहाँ पर minus होगा, तो आपको यहाँ करना ह interest paid on debenture यहाँ minus होगा, यहाँ पर add होगा, interest on debenture 5,000 रुपीज, प्लस हो गया, ठीक है जी, चालो जी, अब हमारे पास net profit before tax कितना था, यह final है, 36,000 रुपीज, तो NPVT 36,000 लियाओ, 36,000, non-cash non-operating items, 8 plus 5, 13,000, तो operating profit before working capital changes, इसको क्या बोलते है, operating profit before working capital changes, कितना आ गया, 36 plus 13, 3, 4, 6, 3, 9, 49,000, अब current assets और current liabilities adjust कर दू, 37 plus 37 में से अगर मैं 17 हटा दू, तो 20 बसता है, 20 में से 1 हटा दू, तो 19 बसता है, तो यहाँ पर 19,000 नेगिटिव का आ जाएगा, operating activity खतम, नहीं, minus का था जाएगा, 21, 38 minus 17, 21, ठीक है जी, अब आपको क्या गरना है, बस 49,000 minus 21,000, 28,000 रुपीज आपका बाहर आ गया, इसको क्या बोलोगे आप, मिर पास जगा नहीं है, लेकिन आप लोग यहाँ पे एक line में लिख देना, क्या, पॉजिटिव आया है न, तो cash flow from operating activity, इसे क्या बोलते है, cash flow from operating activity, ठीक है, इन्वेस्टिंग से क्या आ रहा है जी, इन्वेस्टिंग से तो negative में ही जा रही है figure, 22 और 10, 32,000 नेगेटिव का, 32,000 नेगेटिव का तो इसको क्या बोलते हैं, cash used in investing activity, अगर positive आए तो flow, negative आए तो used, ठीक है, अच्छा, इसमें क्या आएगा financing में, 10-5, 5, और यहाँ पर भी 5 आजाएगा, ठीक है जी, इसको क्या बोलते हैं, cash flow from financing activity, ठीक है जी, okay हो गया, अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है, A plus B plus C, यानि कि तीनों का final आपको plus करना है, सर तीनों का final मतलब, कि तीनों में कितना कितना answer आया, operating में 28 आया था, investing में minus का 32 और यह plus का 5, तो 28 plus 5, 33, 33 minus 32, 1000, A plus B plus C कितना आ गया, 1000, इसमें क्या add करना है, इसमें plus करना है, opening या फिर previous year वाले, cash and cash equivalents, previous year वाले, सर previous year वाले cash और cash equivalent यह थे, 25, इसमें plus कर दो, 25 इसमें plus कर दो, आप देखो, आपके पास final answer क्या आया, 26,000, 25 plus 1, 26, इसको हम क्या बोलते हैं, closing या फिर current year वाले cash and cash equivalents, यह closing के बराबर आना चाहिए, closing चेक करो कि 26 है, करो जी match, अगर यह match कर जाता है, it means आपका काम बिल्कुल सही है, आपने कोई भी गलती नहीं करी है, तो इस प्रकार से आपको question करना है, अब समझे cash and cash equivalent मैंने last में अलग से क्यों लिखा था, क्योंकि वो बिल्कुल question को match करने में, verify करने में हमारी मदद करेगा, बिल्कुल last में, ठीक है, तो हम लोगों को cash and cash equivalent अलग से लिख दिया, asset का account बनाया, NPPT अलग बनाना अना चुछिए, बाकी पूरा cash flow अलग-अलग activities में से, इस तरीके से निकालके, आपका final answer आ जाता है, लो जी, यह आपका final पूरा का पूरा question एक ही जगा मैंने कर दिया, ओक्के हो गया जी, this is how the question of cash flow should be done, ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा, अब आप थोड़ा-थोड़ा explore कर सकते हो, अपनी books वाले questions, बड़े questions भी explore कर सकते हो, मैं अभी आपको और questions कराऊंगा, ताकि आपके cash flow में नमबर नागटे, अभी तो शुरू है,